हेलो एवरीवन, कैसे हैं आप सब? एक बार पुनः Shiv Coaching Classes पर स्वागत है। बच्चों, ये जो प्रश्न है ना, इसको हम आपको पांच से सात मिनट में करा देंगे, लेकिन थोड़ा सा समझना। संधारित्र किसे कहते हैं? समांतर प्लेट संधारित्र की धारिता का व्यंजक। इतना छोटा प्रश्न है और इतना इजी है और ये हर वर्ष पूछा जाता है, लोग इसे पढ़ते नहीं है। अरे भाई, सिंपल है कि एक ऐसी युक्ति, एक ऐसी युक्ति जिसके आकार आयतन में बिना परिवर्तन के धारिता बढ़ा दे। मतलब एक युक्ति बना दी गई है जिसके माध्यम से उसके आकार और आयतन में बिना परिवर्तन के उसकी धारिता बढ़ा दें, वो आपका संधारित्र कहलाता है। जैसे हमारा ये समांतर प्लेट संधारित्र है। समांतर प्लेट संधारित्र का मतलब यह है कि दो प्लेट को समांतर रखा गया है। अब एक पर आवेश देते हैं तो दूसरे में प्रेरण से आवेश उत्पन्न होता है। बस यही हमारा समांतर प्लेट, बहुत सिंपल है। तो संधारित्र की परिभाषा तो हर बच्चा सीख गया होगा कि भाई संधारित्र किसे कहते हैं। एक ऐसी युक्ति जिसके बिना आकार और आयतन में परिवर्तन के उसकी धारिता बढ़ा दे, वो संधारित्र है। तो संधारित्र वही युक्ति है जिसके द्वारा किसी चालक के आकार आयतन में बिना परिवर्तन के उसकी धारिता बढ़ाई जा सके, तो वास्तव में वो संधारित्र है। मतलब संधारित्र एक विद्युत ऊर्जा संचित करने का साधन है। विद्युत ऊर्जा का संचित करना मतलब आवेश को संचित करना। धारिता है क्या? धारिता का मतलब होता है आवेश ग्रहण करने की क्षमता। धारिता का मतलब क्या है? आवेश ग्रहण करने की क्षमता। तो वही हम समांतर प्लेट संधारित्र की धारिता का व्यंजक निकालेंगे। दो तीन फैक्ट हैं, बहुत आसानी से आप समझोगे। जब इसके लिए व्यंजक निकालते हो बच्चों तो यह डायग्राम आपको बनाना पड़ता है। इसमें दो तीन फैक्ट हैं। पहले आप इसमें क्या करते हो कि जैसे हमारा ये दो प्लेट है, ए और बी दो प्लेट है, समांतर हैं। जब हम बच्चों प्लेट ए को प्लस क्यू आवेश देते हैं, जब प्लेट ए को प्लस क्यू आवेश देते हैं तो बी पे प्रेरण की क्रिया होती है। अब प्लस वाले के पास में माइनस ही उत्पन्न होगा और दूसरे पृष्ठ पे प्लस उत्पन्न होता है जिसका संबंध पृथ्वी से होता है, तो पूरा आवेश पृथ्वी पर हो जाता है। अब आप कहो कि सर ये प्रेरण की क्रिया कैसी होती है? देखो भाई साहब, यदि कोई प्लस क्यू आवेश है तो ये जो हमारा प्लेट था इसमें दोनों आवेश रहे होंगे, तो प्लस वाले के पास माइनस वाला जाता है। जैसे मान लीजिए एक लड़का सबसे ज्यादा दोस्ती किससे बनाएगा? एक लड़की से ही बनाता है। सही है कि नहीं? गलत मत समझना यार, मजा ले रहा हूं, ठीक है। ये सत्य है, ये सत्य है, हो सकता है आपके साथ भी हो, चलो कोई बात नहीं सर, इंटरटेनमेंट कर रहे हैं। नहीं नहीं नहीं, ये सत्य घटना है। ऐसे ही जो प्लस है ना, प्लस जो है ए के पास आया है, प्लस ए के पास आया तो भाई प्लस क्या करेगा, बी से माइनस को अपनी ओर लेगा और बोले प्लस वाले भैया तू दूर चल। मतलब एक लड़का आया बढ़िया सुंदर सामने से लड़की आ गई, उसके साथ एक लड़का है, तो बोले भैया तू किनारे हो जा, मेरे से फ्रेंडशिप होने दे। तो माइनस पास में आ गया और प्लस वाला दूसरे पृष्ठ पर चला गया। ये जो पृष्ठ है ना, इसका संबंध पृथ्वी से होता है, तो आवेश कहां चला गया? पृथ्वी पर चला गया। तो जब आप माना लिखोगे, सुपर फास्ट लेकर आए हो भाई, टाइम पास नहीं करना है।
माना ए और बी समांतर प्लेट संधारित्र की दो प्लेटें हैं जिनके बीच की दूरी डी है और उनमें प्रत्येक का क्षेत्रफल कैपिटल ए दोनों के मध्य के परावैद्युतांक का माध्यम है। अब बच्चों हमने जो प्रोसेस बताया कि जब ए को प्लस क्यू आवेश दिया जाता है तो बी के पास वाले तल पर माइनस क्यू और दूरवर्ती तल पर प्लस क्यू आवेश प्रेरित हो जाता है। पहली बात यहां पर आप समझो कि यहां पर जब हम ए को प्लस क्यू चार्ज देते हैं तो इसके पास वाले तल पर माइनस और दूरवर्ती तल पर प्लस क्यू आवेश उत्पन्न हो जाता है। बी का संबंध किससे होता है सर? पृथ्वी से होता है, इसलिए बी का आवेश कहां चला जाता है? पृथ्वी पर चला जाता है, केवल माइनस आवेश रह जाता है। यह फैक्ट है। चीजें क्लियर हो गई कि ए और बी समांतर प्लेट हैं, दो प्लेटें हैं समांतर प्लेट संधारित्र की, प्रत्येक का क्षेत्रफल कैपिटल ए है, इसके बीच का जो दूरी है डी है, मतलब यहां से यहां तक की दूरी बच्चों, यहां से यहां तक मैं डायग्राम में बना देता हूं, डी है और के परावैद्युतांक का माध्यम है। अब मैं आपसे कह देता हूं कि यदि मान लीजिए प्रत्येक पृष्ठ पर आवेश कितना बच्चों, आवेश थोड़ा समझने की कोशिश करिए, यदि आवेश आपका क्यू है तो पृष्ठीय आवेश घनत्व कितना हो जाएगा? पृष्ठीय आवेश घनत्व, सिर्फ आपको समझा रहा हूं, पृष्ठीय आवेश घनत्व होता है बच्चों कितना होता है पृष्ठीय आवेश घनत्व, क्षेत्रफल पर कितना आवेश उपस्थित है, मतलब ये पृष्ठीय आवेश घनत्व हो गया। ठीक है, अब मैं आपसे कहता हूं कि दो समांतर समतल प्लेट की चादर है तो तीव्रता कितना होता है, तीव्रता कितना होता है बच्चों, यह चीज आपको याद रखना होगा कि यदि हमारे पास दो समतल चादर है तो इसकी तीव्रता होता है सिग्मा अपान के एप्सिलॉन not. ये कहां से आएगा सर? ये चैप्टर वन से आया है। चैप्टर वन से आप लोगों ने पढ़ा विद्युत क्षेत्र की तीव्रता, दो समांतर प्लेट है या समतल चादर के बीच यहां पर विद्युत क्षेत्र की तीव्रता, तो कहीं ना कहीं ई बराबर हो जाएगा, जब यहां पर सिग्मा का मान रख देंगे क्यू अपान ए, तो क्यू अपान कितना हो जाएगा बच्चों, के ए एप्सिलॉन नॉट ई। ठीक है, यहां तक क्लियर हो गया, कोई दिक्कत तो नहीं है। तो जब हम प्लेट ए को प्लस क्यू आवेश देते हैं तो बी के पास वाले तल पे माइनस और दूरवर्ती तल पर प्लस क्यू, ये आपने यहां पे देखा, और प्लस क्यू कहां चला जाता है, पृथ्वी पर, क्योंकि बी का संबंध पृथ्वी से होता है, माइनस शेष रह जाता है। यदि ए प्लेट ए पर आवेश का पृष्ठ घनत्व ए और बी पर माइनस माइनस सिग्मा है, ए सिग्मा माइनस सिग्मा, तो सिग्मा बराबर क्यू अपान ए। ये आपको मैंने क्या कहा, पृष्ठीय आवेश घनत्व का सूत्र है क्यू अपान ए, सिग्मा बराबर क्यू अपान ए। यहां तक क्लियर हो गया बच्चों। दोनों प्लेटों के बीच विद्युत क्षेत्र की तीव्रता ई बराबर सिग्मा अपान के एप्सिलॉन के एप्सिलॉन नॉट. सिग्मा का मान यहां पर क्यू बटा ये रख दिया बच्चों, यहां पर क्यू अपान ए, ठीक है, रख दिया। इसके बाद जो विभवांतर है, विभवांतर का सूत्र होता है तीव्रता गुणे दूरी, तीव्रता गुणे दूरी, तीव्रता गुणे दूरी। तो तीव्रता हमारा कितना बच्चों, ई, और दूरी हमारा क्या हो गया, डी। और ये दूरी कहां से आया सर, दूरी कहां से आया, दोनों प्लेटों के बीच की दूरी की बात की जा रही है बच्चों, दोनों प्लेटों के बीच की दूरी की बात की जा रही है। अब इसके हम मान रख देंगे।
जब हम मान रखेंगे तो कितना आएगा, चूंकि यहां से हम थोड़ा सा लिखते हैं, यहां तक क्लियर है, सबसे बन जाना चाहिए कहां कहां से आया ए और बी। अच्छा धारिता, सर एक बात बताओ, ये आप भी क्यों निकाल रहे हो? देखो धारिता का सूत्र होता है क्यू अपान भी, तो इस भी का मान हमें निकालना पड़ेगा ना, क्योंकि हम पढ़ ही क्या रहे हैं, समांतर प्लेट संधारित्र की धारिता निकाल रहे हैं, तो भाई हमें ये चीज जरूरत पड़ेगा कि नहीं? अरे हाँ पड़ेगा, इसलिए तो भाई ऐसा कर रहे हैं। तो बच्चों एक काम करो ना, तो चूंकि आपने ये पढ़ लिया, इसके बाद लिखना ना बच्चों, इसके बाद नहीं कह दो सर हमको समझ में नहीं आया, दूसरे पेज में कैसे लिख दिया आपने। अरे भैया हमने बताया ना कि B बराबर होता है E इंटू डी, B बराबर होता है E इंटू डी, और E का मान आपने पढ़ा Q upon Q upon K A epsilon naught, और ये आपका D है तो D है, तो ये भी हो गया बच्चों। यहां तक क्लियर है, यहां तक क्लियर है भाई साहब, कोई दिक्कत तो नहीं है। अब आपको थोड़ा सा मैं बताता हूं कि संधारित्र की धारिता, इसके आगे लिखना है, इसके आगे थोड़ा सा समय दो मुझे। संधारित्र की धारिता क्या बच्चों, संधारित्र की धारिता, संधारित्र की धारिता C बराबर होता है Q अपान V, तो C बराबर हो जाएगा Q अपान V का मान कितना है Q D अपान K A epsilon naught, ये से कट गया बच्चों, ये ऊपर चला जाएगा K A epsilon naught A upon D. यही है समांतर प्लेट संधारित्र की धारिता, के है एप्सिलॉन नॉट है ए अपान डी, यही है समांतर प्लेट संधारित्र की धारिता। इसके आगे यदि लिखोगे बच्चों तो मैं थोड़ा सा और यहां पर समय दे देता हूं कि यदि निर्वात में, यदि निर्वात में, निर्वात में के का मान एक हो तो सी बराबर कितना हो जाएगा बच्चों, epsilon naught A upon D. अब कोई भी बच्चा होगा यार इतना तो कर सकता है कि यहां तक जब मैंने कर दिया, फिर इसके बाद आपको भी में ई का मान रखना है, ई का मान रख दिया, धारिता का सूत्र होता है क्यू अपान भी, और भैया हमने यहां पर मान रख दिया, ठीक है यार इतना कम समय में आप सी का मान आ गया, और जब हमारे कहा के का मान एक होता इतना आ गया। यही समांतर प्लेट संधारित्र की धारिता है, किससे नहीं बनेगा बताओ जरा। सात मिनट बोला था बच्चों, आठवां मिनट लग गया है। अरे इतना कम समय में अरे यार कोई बच्चा भी सीख जाएगा। संयुक्त सूक्ष्मदर्शी की आवर्धन क्षमता निकालेंगे बच्चों बिल्कुल कम समय में। सबसे पहली बात करें कि यह आवर्धन क्षमता है क्या। आवर्धन क्षमता ये बच्चों कि अंतिम प्रतिबिंब द्वारा निर्मित कोण और वस्तु द्वारा निर्मित कोण का अनुपात, सीधा शाब्दिक रूप से। जैसे मैं कहता हूं कि ये आपका संयुक्त सूक्ष्मदर्शी है दो लेंसों के संयोजन का, ये वस्तु की ओर है इसलिए अभिदर्शक लेंस इसे कहते हैं, और जो आंख की ओर होता है वो नेत्रिका लेंस होता है। पहला पॉइंट दोबारा रिपीट नहीं करूंगा क्योंकि सुपर फास्ट है, ठीक है। ये जो वस्तु की ओर है वो अभिदर्शक लेंस, जो नेत्र की ओर है वो नेत्रिका लेंस, ठीक बच्चों। यहां पर आप देखो वस्तु ए बी है, पहले लेंस द्वारा प्रतिबिंब ए वन बी वन है, और भाई साहब ये पहले लेंस का प्रतिबिंब है, और ये जो पहले लेंस का प्रतिबिंब ए वन बी वन है ये दूसरे लेंस का वस्तु का कार्य करेगा, और अंतिम प्रतिबिंब ए टू बी टू बनता है। तो आवर्धन क्षमता की परिभाषा है कि अंतिम प्रतिबिंब द्वारा नेत्र पर अंतरित कोण ये बीटा और वस्तु द्वारा नेत्र पर अंतरित कोण। समझ में आया कि मान लीजिए यहां से न देखकर यहां से देखते तो भाई हमारा ये अल्फा कोण कहलाता, यानी अंतिम प्रतिबिंब द्वारा नेत्र पर अंतरित कोण और स्पष्ट दृष्टि की न्यूनतम दूरी पर रखते, मतलब आंख जब यहां आ जाता तो ये स्पष्ट दृष्टि की न्यूनतम दूरी हो जाती। बात को समझिएगा, अंतिम प्रतिबिंब द्वारा निर्मित कोण, ठीक है, और वस्तु का जब स्पष्ट दृष्टि की न्यूनतम दूरी पर हो, यानी वस्तु स्पष्ट दृष्टि की न्यूनतम दूरी का तात्पर्य है कि आंख हमारा यहां होता, मतलब यहां से यहां तक स्पष्ट दृष्टि की न्यूनतम दूरी हमारा ओबी है, ठीक है। मतलब भाई साहब यदि हम यहां से देखते तो हमें स्पष्ट दिखाई देता, लेकिन अभी हमें स्पष्ट नहीं दिखाई दे रहा, हम दूर हैं, तो यहां पर हम दो लेंसों का संयोजन किए हैं। तो यहां पर निष्कर्ष निकला कि अंतिम प्रतिबिंब द्वारा निर्मित दर्शन कोण हमारा बीटा है, और जब स्पष्ट दृष्टि की बात करेंगे बच्चों तो वो अल्फा है, ठीक है। कहने का तात्पर्य हम यदि यहां होते तो हमको डायरेक्ट दिखाई देता, ठीक। तो यहां पर परिभाषा सबसे पहले देख लो कि अंतिम प्रतिबिंब द्वारा नेत्र पर अंतरित कोण और स्पष्ट दृष्टि की न्यूनतम दूरी पर स्थित वस्तु द्वारा नेत्र पर अंतरित कोण के अनुपात को हम सूक्ष्मदर्शी की आवर्धन क्षमता कहते हैं। क्या बोलते हैं बच्चों? आवर्धन क्षमता कहते हैं। आवर्धन क्षमता को हम एम से दर्शाते हैं। यदि अंतिम, अंतिम प्रतिबिंब द्वारा नेत्र पर अंतरित कोण कितना हो, बीटा हो, और स्पष्ट दृष्टि की न्यूनतम दूरी पर स्थित वस्तु का कोण अल्फा हो, तो ये आपका बीटा अपान अल्फा हो जाएगा। किंतु थोड़ा सा समझिएगा, किंतु, किंतु हम यदि बीटा का मान बच्चों इसको हम किसके बराबर मान ले, टेन बीटा के, ठीक है, वह अल्फा जो इक्वल हो किसके, टेन अल्फा की, तो m बराबर हो जाएगा आपका टेन बीटा बटा टेन अल्फा। कितना हो जाएगा बच्चों, टेन अल्फा। समीकरण एक हो गया। इस बार हम दो पेज लेकर नहीं चले, एक, एक ही पेज में समझाएंगे कि आपने ये जो सूत्र है तैयार कर लिया, अंतिम प्रतिबिंब द्वारा नेत्र पर अंतरित कोण और स्पष्ट दृष्टि की न्यूनतम दूरी पर अंतरित कोण, एम बराबर बीटा अपान अल्फा, ठीक है, किंतु बीटा बराबर टेन बीटा मान लेते हैं, अल्फा बराबर टेन अल्फा। ये कब होता है, जब अल्फा और बीटा का मान अत्यंत सूक्ष्म हो, तो ब्रैकेट में लिख लेना जब अल्फा और बीटा का मान अत्यंत छोटा हो यानी कम हो। हम कम समय में कोशिश करेंगे, इसलिए ज्यादा लंबा चौड़ा लेकर नहीं चलेंगे। अब बात करते हैं बच्चों बीटा बराबर और अल्फा बराबर, यहां पर फार्मूला साइन वाला जो हमारा, देखिए एक और छोटा सा हम डायग्राम बना देते हैं। डायग्राम का मतलब ये होता है कि मान लीजिए वस्तु यहां पर रखा हुआ, ठीक है, वस्तु यहां पर रखा हुआ है। अब वस्तु जब स्पष्ट दृष्टि की न्यूनतम दूरी पर हो, मतलब हम यहां से देखेंगे तो वस्तु हमारा जो ए बी है वो स्पष्ट दृष्टि की न्यूनतम दूरी पर है, तो स्पष्ट दृष्टि की न्यूनतम दूरी को हम डी मानकर चलते हैं बच्चों। क्या मानकर चलते हैं, डी। अब यहां पर मान लीजिए हमारा बिंदु क्या है, ओ है, ओ है, हम यहां से देखते हैं, यहां पर अल्फा है। हमने क्या कहा, जब वस्तु स्पष्ट दृष्टि की न्यूनतम दूरी पर हो, वस्तु स्पष्ट दृष्टि की न्यूनतम दूरी पर हो तो हमारा टेन अल्फा बराबर आप बता देना, सिंपल तरीके से बता दो भाई, टेन अल्फा बराबर। बोलोगे सर टेन का सूत्र होता है लंब बटे आधार, लंब हमारा ए बी हो जाएगा और आधार हमारा बच्चों ये ओ बी, ओ बी का मान डी हो जाएगा। ठीक है, जब वस्तु स्पष्ट दृष्टि की न्यूनतम दूरी पर हो, न्यूनतम दूरी का तात्पर्य है बच्चों हम यहाँ वस्तु रखे हैं और यहाँ से देख रहे हैं तो दो लेंसों का संयोजन, यदि आंख को हम यहाँ ले जाते तो ये दिखता, तो स्पष्ट दृष्टि का मतलब तात्पर्य है कि वह दूरी जहां से हमें स्पष्ट रूप से वस्तु दिखाई दे, वह दूरी जहां से हमें वस्तु स्पष्ट रूप से दिखाई दे, तो वह दूरी हम डी मानकर चलते हैं। ठीक है, वाह वाह, ठीक है, वाह हम बात करेंगे टेन बीटा, टेन बीटा बराबर टेन बीटा, यहां पर देख लो बच्चों टेन बीटा का सूत्र क्या हो जाएगा, ये आपका टेन बीटा है ना, कोण के सामने वाली भुजा लंब, तो लंब हमारा ए वन बी वन, लंब हमारा ए वन बी वन और आधार बच्चों ई बी वन, आधार ई बी वन। ठीक है, लंब बटे आधार होता है ए वन बी वन बटा ई बी वन। ठीक है, डायग्राम से समझ में आया ना, कोण के सामने वाली भुजा लंब, लंब बटे आधार, तो लंब हमारा ए वन बी वन, आधार ई बी वन। अब हम समीकरण एक से लेकर चलेंगे, समीकरण एक से एम बराबर कितना हो जाएगा, डायरेक्ट हम बात कर समीकरण एक में, तो हमारा है बीटा अपान अल्फा, बीटा का मान कितना है ए वन बी वन बटा ई बी वन। ठीक है बच्चों, और इसका मान कितना है, इसका मान हमारा मतलब टेन बीटा का मान हमने रख दिया, टेन अल्फा का मान कितना हो जाएगा ए बी बटा डी। क्या हो जाएगा बच्चों, ए बी बटा डी। यदि इसको थोड़ा सा अरेंजमेंट करें तो ये आपका ए वन बी वन है, ठीक है, ये बटा में ए बी है बच्चों, ये जो हर का हर है वो ऊपर जाएगा और अंश का हर है वो नीचे आएगा, अंश का हर है वो नीचे आएगा। यहाँ तक क्लियर है, यहाँ तक समझ में आया, सिंपल है, अभी मैंने कुछ नहीं किया। पहले क्या किया बच्चों, टेन अल्फा का मान निकाला, यहाँ से ए बी बटा ओ बी का मान डी रख दिया, फिर टेन बीटा का मान कोण के सामने वाली भुजा लंब, लंब बटा आधार। स्टेप बाय स्टेप समझोगे तो समझ में आ जाएगा, और यदि स्टेप बाय स्टेप नहीं समझोगे, अब हम दो त्रिभुज लेंगे बच्चों, दो त्रिभुज समरूपता के नियम से, त्रिभुज A one O B one व त्रिभुज हम लेंगे ए ओ बी। थोड़ा सा देखिए कहाँ है, समरूप है, और समरूप है तो संगत भुजाओं का अनुपात समान है। देखो पर यहाँ पर ए ओ बी देख लो, देख लिया आपने, यहाँ पर देख लो, और A one B one O, ये दोनों समरूप त्रिभुज है, ये बड़ा वाला बच्चों और ये छोटा वाला। यदि त्रिभुज समरूप है तो संगत भुजाओं का अनुपात समान होगा, मतलब ए वन बी वन बटा ए बी। ठीक है, देखिएगा मुझे ए वन बी वन चाहिए, इसलिए ए वन बी वन बटा ए बी। फिर से समझो भाई, यहां पर आप देख लो, इसके संगत ये भुजा और ये आधार वाला आधार के संगत, तो आधार का ओ बी वन ओ बी, ठीक है, कोई दिक्कत तो नहीं, ओ बी वन बटा ओ बी। अब डायग्राम से ही समझा सकता हूं, ये बड़ा वाला त्रिभुज ले लो और एक छोटा वाला त्रिभुज। तो मैंने क्या कहा, ये बड़ा वाला त्रिभुज का संगत भुजा यदि ए वन बी वन तो इसका संगत ए बी, फिर ओ बी वन का संगत भुजा ओ बी। अब कुछ भी नहीं, अब ये हमारा एक समीकरण दो था, समीकरण दो में मान रख दो, समीकरण दो में मान रखने पर, मान रखने पर मान रखो बच्चों फटाफट super fast, A one B one की जगह आप ओ बी वन बटा ओ बी गुणा डी बटा ई बी वन। अब थोड़ा सा आपको इसको आप समीकरण तीन दे दो, चूंकि ओ बी वन कहां पे है, ओ बी वन बताओ, O B one, O B one, O से बी की दूरी, देखिए इस लेंस का ये प्रतिबिंब है और प्रतिबिंब की दूरी को भी से दर्शाते हैं, तो ओ बी वन बराबर हो जाएगा भी, लेकिन अभिदर्शक का है इसलिए, ठीक है। और आप लोगों को पता होगा कि जिधर प्रकाश किरण जा रही है उसके विपरीत हम लेंगे तो हमारा हमेशा चिन्ह क्या होगा, ऋणात्मक होगा। ये इसी दिशा में इसलिए धन है। इसके बाद बच्चों ये आपका हो गया ओ बी वन। यदि ओ बी की बात करेंगे तो ओ से बी वस्तु की दूरी को यू से दर्शाते हैं, लेकिन प्रकाश इधर जा रही है, दूरी इधर लेंगे तो ऋणात्मक हो जाएगा, ठीक है। ओ बी की बात करें बच्चों तो माइनस you not, ठीक है, यू जीरो जो भी आपको पढ़ना है। ऐसा क्यों लिया हमने माइनस, क्योंकि प्रकाश किरण इधर जा रही है, दूरी हम इधर ले रहे हैं, क्रम बाई क्रम बता रहे हैं। ओ बी वन पहले लेंस का प्रतिबिंब है, इसलिए प्रतिबिंब को, प्रतिबिंब की दूरी को भी से दर्शाते हैं। पहले लेंस का वस्तु है, वस्तु की दूरी को यू से दर्शाते हैं। बाकी डी है ही है, इसमें कोई छेड़खानी नहीं। तथा, तथा E B one, E B one, E B one कहाँ पे है जरा बताओ। ई बी वन यहां से यहां तक की दूरी हमारा यू ई है, देखिए यहां से यहां तक यू ई। अब बच्चों प्रकाश किरण इधर जा रही है लेकिन दूरी हम इधर माप रहे हैं तो ऋणात्मक होगा। अब आप कहोगे सर ये यू ई क्यों हुआ, देखो इस लेंस के लिए वस्तु का कार्य करता है तो वस्तु की दूरी को हम यू से ही दर्शाते हैं, किसे दर्शाते हैं, यू, ई और ओ बी माइनस। अब यहां पर समीकरण आप तीन से देखो, समीकरण तीन से, समीकरण तीन से हो जाएगा एम बराबर, इसका मान कितना आपका, इसका मान है आपका बच्चों भी जीरो, इसका मान है हमारा माइनस यू जीरो गुणा स्पष्ट दृष्टि की न्यूनतम दूरी यही चीज है ना, यहां से यहां तक, तो स्पष्ट दृष्टि की न्यूनतम दूरी जब लेते हैं तो हमेशा ऋणात्मक हो, क्यों, क्योंकि इधर रहेगा ये, ठीक। तो ये आपका हो जाएगा माइनस डी और आपका नीचे वाला इसका मान है माइनस यू ई। कुल मिलाकर माइनस माइनस कट जाएगा, केवल माइनस बचेगा, बचेगा भी जीरो पान यू जीरो गुणा डी बटा यू ई। ये आपका समीकरण चार आ गया। ये पहला कंडीशन हो गया बच्चों, चीजें क्लियर है स्टेप बाय स्टेप। अब हम दो स्थिति पर निकालते हैं, जब प्रतिबिंब स्पष्ट दृष्टि की न्यूनतम दूरी पर हो और दूसरा कंडीशन ये है जब प्रतिबिंब अनंत पर हो। अब देखिए जब प्रतिबिंब स्पष्ट दृष्टि के न्यूनतम सूत्र, अ, न्यूनतम दूरी पर हो, तो बच्चों आप लोगों को पता होगा लेंस सूत्र। लेंस सूत्र सबको पता है कि sir one upon F equal होता है one upon V minus one upon one upon U होता है ना, ठीक है, one upon V minus one upon U. अब देखो बच्चों चिन्ह पर पार्टी से, चिन्ह परिपाटी से देखो, नेत्रिका की बात करें, नेत्र से देखेंगे तो एफ को एफ ही लिख सकते हैं, सही बात है सर, नेत्रिका से इसलिए। अब जब प्रतिबिंब स्पष्ट दृष्टि की न्यूनतम दूरी पर हो तो हमेशा ये प्रतिबिंब की दूरी को हम क्या बोलेंगे, डी से रिप्रेजेंट करेंगे। आपको पहले स्पष्ट दृष्टि की न्यूनतम दूरी पर हो, प्रतिबिंब कहां पर स्पष्ट दृष्टि की न्यूनतम दूरी, तो ये ले लिया हमने, और यू का जगह यू ई लेंगे, और यू ई माइनस में ही था, आपको पता होगा, इसमें कोई छेड़खानी नहीं है। अब हम क्या करें बच्चों, यहाँ पर एक बटा एफ ही रहने देते हैं और ये माइनस ऊपर ले जाते हैं, ठीक है, तो माइनस वन अपान डी और ये माइनस माइनस प्लस कर दिए यू ई। दोनों पक्षों में डी का गुणा करने पर, दोनों पक्षों में डी का गुणा, तो कितना हो जाएगा, डी बटा एफ ही हो जाएगा, और ये डी से डी कट जाएगा तो बचेगा माइनस एक, और ये आपका हो जाएगा डी बटा यू ई, डी बटा यू ई, मतलब डी बटा यू ई यदि हम निकालें तो ये इधर पक्षांतर हो जाएगा, तो one plus D upon F E हो जाएगा। और डी बटा यू ई का मान हम कहाँ रखेंगे जानते हैं, डी बटा समीकरण चार से, कहाँ से बच्चों, समीकरण चार से, समीकरण चार से, समीकरण चार से m बराबर हो जाएगा माइनस वी जीरो बटा यू जीरो, और यहाँ पर one plus D upon F E हो गया, ठीक है। देख लो भाई, ये देख लो, डी अपान, यहाँ पर डी अपान यू ई की जगह हमने मान रखा one plus D upon F E, ये कंडीशन हो गया, ठीक, आ गया। दूसरा कंडीशन, जब प्रतिबिंब, जब प्रतिबिंब अनंत पर बने, अनंत पर बने, जब प्रतिबिंब अनंत पर बने, मतलब अनंत पर प्रतिबिंब हो जाए, तो जो अभी हम नेत्र से देख रहे थे यू ई जो था वो एफ ई हो जाएगा, कितना हो जाएगा, एफ ई हो जाएगा। इसलिए जो हमारा एम हो जाएगा V naught upon U naught, जो यू ई था बच्चों वो एफ ई हो जाएगा, मतलब डी बटा एफ ई, ठीक है, यही हमारा आंसर हो गया, खत्म। इतना ही थ्योरम है। जब स्पष्ट दृष्टि की न्यूनतम दूरी पर बने और जब प्रतिबिंब अनंत पर बने, तो ये हम कम समय में आपको समझाने की कोशिश किए, ठीक है, कम समय में 10 से 12 मिनट में, ज्यादा समय लास्ट हमने नहीं किया, पॉइंट बाय पॉइंट समझाया है। उम्मीद करता हूं बच्चों समझ कर लिए, समझ लिए होंगे। एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से काफी महत्वपूर्ण है। चार अंक वाले प्रश्न बच्चों, ट्रांसफार्मर का क्वेश्चन हर वर्ष पूछा जाता है और इसके सिद्धांत को समझते हैं। बाकी ट्रांसफार्मर आपको पता ही होगा, एक ऐसी युक्ति है जो कि वोल्टता को घटा या बढ़ा देता है, वो आपका बच्चों ट्रांसफार्मर कहलाता है। ट्रांसफार्मर जो होता है अन्योन्प्रेरण के सिद्धांत पर आधारित है। अन्योन्प्रेरण का मतलब ये होता है कि प्राथमिक कुंडली में धारा बहाते हैं तो द्वितीय कुंडली में प्रेरित धारा उत्पन्न हो जाती है। अच्छा, जो बच्चों आपका वोल्टेज घटाएगा वो आपका अपचायी कहलाएगा। ये जैसा आपका पहला अपचायी है, ये क्या है बच्चों, अपचायी ट्रांसफार्मर।
और देखिए जैसे हमारा यहाँ पर ज़्यादा फेरों की संख्या है, यहाँ पर कम हो गया तो मतलब वोल्टता को कम करता है। और जैसे यहाँ पर आपका बच्चों फेरों की संख्या कम है, यहाँ ज़्यादा हो गया तो वोल्टता को बढ़ाएगा, तो इसे बोलते हैं ऊंचाई। ये आपका तैयार करने का तरीका भी है कि सर ऊंचाई अपचाई का कैसे हमको मालूम रहेगा डायग्राम। तो भाई देखो, प्राथमिक कुंडली में यदि फेरों की संख्या अधिक है और द्वितीयक में कम हो गई, मतलब ये वोल्टेज को कम कर देगा, क्योंकि कम फेरे हैं तो कम प्रेरित धारा उत्पन्न होगी, सिंपल है। तो ये अपचाई ट्रांसफार्मर कहलाता है, वोल्टेज को कम करता है। वहीं पर जब हम उच्चाई ट्रांसफार्मर की बात करते हैं तो प्राथमिक अपेक्षा द्वितीयक में फेरों की संख्या अधिक होती है, जिससे वोल्टेज को बढ़ाता है। यही तो काम है कि मैंने प्राथमिक जो आपका कुंडली है इससे धारा बहाते हैं तो द्वितीयक में प्रेरित धारा उत्पन्न होती है। ट्रांसफार्मर का काम ही है कि प्रेरित धारा को यानी वोल्टेज को क्या करेगा, बढ़ाएगा या घटाएगा। चीजें क्लियर है बच्चों। अब हम मान के चलते हैं प्राथमिक कुंडली में फेरों की संख्या एन पी, प्राइमरी है बच्चों तो एन पी, और द्वितीयक कुंडली में फेरों की संख्या एन एस है। चीजें क्लियर है, चाहे हम इसकी बात करें चाहे इसकी बात करें। प्राथमिक कुंडली में फेरों की संख्या एन पी और द्वितीय कुंडली में फेरों की संख्या एन एस है। अच्छा, आप लोगों ने पढ़ा होगा बच्चों क्या चुंबकीय प्रेरण से संबंधित फैराडे का जो नियम है, जो विद्युत वाहक बल है और फेरों की संख्या में संबंध, ये चीज आपको तैयार रखना पड़ेगा। फैराडे का नियम आपको याद रखना पड़ेगा। चलिए टाइम लॉस नहीं करेंगे, हमारा सिद्धांत है, सिद्धांत फटाफट करेंगे। तो हमने माना कि माना प्राथमिक कुंडली और द्वितीय कुंडली में फेरों की संख्या क्रमशः एनपी और एनएस है। तो यहाँ पर बच्चों माना माना ट्रांसफार्मर के प्राथमिक और द्वितीय कुंडली में फेरों की संख्या एनपी और एनएस है। यदि प्राथमिक कुंडली में प्रत्येक फेरे से बद्ध चुंबकीय फ्लक्स फाई हो, मतलब प्राथमिक कुंडली में चुंबकीय फ्लक्स फाई हो, यदि फाई हो तो चुंबकीय प्रेरण के नियम से, मतलब फैराडे के, तो फैराडे का विद्युत चुंबकीय प्रेरण का नियम है, यहां से नियम से विद्युत वाहक बल क्या निकालना है, विद्युत वाहक बल। इसका यदि आपको नहीं पता तो मैं बता देता हूं। प्राथमिक कुंडली के बच्चों तो ये विद्युत वाहक बल मान लीजिए ईपी है, तो ईपी बराबर minus NP D phi upon D T, इस समय के साथ ये चुंबकीय फ्लक्स में परिवर्तन। ये कहां से आया, तो ये आपके फैराडे के नियम से। तो ज्यादा हम डीप में नहीं चलेंगे कि आप फैराडे का नियम यहाँ पे समझाएं, ये फैराडे के नियम से विद्युत वाहक बल का सूत्र है। इसी प्रकार बच्चों, इसी प्रकार हम ज्यादा हिंदी भी नहीं लिखेंगे क्योंकि एग्जाम पास है कम समय में। इसी प्रकार द्वितीय कुंडली, इसके लिए बच्चों द्वितीय कुंडली, इसी प्रकार द्वितीय कुंडली के प्रत्येक फेरे से, प्रत्येक फेरे से बद्ध चुंबकीय फ्लक्स फाई हो तो द्वितीय कुंडली के लिए क्या हो बच्चों, यहाँ पर ई एस, यहाँ पर प्राइमरी के लिए था तो यहाँ पर आपका द्वितीय कुंडली का हो जाएगा N S D phi upon D T. बस इसको आप समीकरण एक दे दो और इसको समीकरण दो दे दो। यहां तक क्लियर है। आपने माना कि प्राथमिक कुंडली फेरों की संख्या एन पी है और द्वितीयक में एन एस है, तो फैराडे के नियम से ये आपको फैराडे के नियम से लगा देना है। इसके बाद क्या करना बच्चों, हमारे पास दो समीकरण मिल गया है, तो समीकरण एक में दो का भाग दे दो या समीकरण दो में एक का भाग दे दो। समीकरण दो में एक का भाग देने पर, भाग दे दो बच्चों, आसानी से आप भाग दे दो। तो यहां पर अंश को अंश से भाग देंगे, जैसे हमारे पास ई एस है बच्चों, ई एस है, ठीक है, ई एस बटा कितना हो जाएगा ई पी, समीकरण दो में एक का भाग दे रहे हैं ना, यहां पर आपका minus N S D phi upon D T है, डिवाइड बाय आपका minus N P D phi upon D T, कुछ कट रहा है, माइनस माइनस कट रहा है, इससे कट रहा है, कितना बचेगा आपके पास ई एस बटा ई पी बराबर कितना बचा बच्चों एन एस बटा एन पी। ये आपका हो गया समीकरण तीन। यहां तक तो आसान है यार, हमने कहा प्राथमिक कुंडली के लिए फैराडे के नियम से और ये द्वितीय कुंडली के लिए समीकरण दो में का भाग दे दिए तो हमारा आगे संबंध ई एस अपान ई पी बराबर एन एस अपान एन पी। अब इसके आगे थोड़ा सा समझिएगा, मैं ये कहता हूं कि मान के चलें कि यदि प्राथमिक कुंडली में जो प्रतिरोध है बहुत कम है तो जो भी इसमें विद्युत वाहक बल होगा वो वोल्टेज के बराबर होगा। ऐसे यदि द्वितीय कुंडली में मान के चलते हैं कि भाई साहब यदि द्वितीय कुंडली का जो सिरा हो खुला हो तब इसमें जो भी विद्युत वाहक बल होगा उसके वोल्टेज के बराबर होगा। कहने का तात्पर्य हुआ कि यदि प्राथमिक कुंडली का प्रतिरोध नगण्य हो तो प्रेरक विद्युत वाहक जो प्रेरित विद्युत वाहक बल है प्राथमिक में वो वोल्टता के बराबर होगा। ऐसे द्वितीय कुंडली के सिरे खुले हों तो उसमें प्रेरित विद्युत वाहक बल क्या होगा बच्चों, वोल्टता के बराबर होगा। कहने का तात्पर्य जो हमारा ई एस अपान ई पी निकल कर आया था बच्चों, जो समीकरण तीन था, समीकरण तीन था, समीकरण तीन जो था ई एस उसके जगह हम वी एस लिख सकते हैं, जो था ई पी उसके जगह हम वी पी लिख सकते हैं, बाकी इधर आपका एन एस अपान एन पी तो हाई है, इसको आप समीकरण चार दे सकते हैं। ठीक है, अब यहां पर थोड़ा सा आगे देखिए, मैं ये भी तो कहना चाहूंगा भैया कि धारा भी तो बह रहा है कि यदि मान लीजिए प्राथमिक कुंडली में आई धारा आईपी धारा बहे और द्वितीय कुंडली में आई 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 एस धारा बहे, क्योंकि प्राथमिक कुंडली में, प्राथमिक कुंडली यानी प्राइमरी है, उसमें धारा जो बहेगा बच्चों वो आई, कितना होगा, आईपी होगा, द्वितीय कुंडली में धारा आई आई एस। अब देखिए जो धारा की शक्ति है जितना यहां था उतना यहां भी रहेगा, ऐसा नहीं है कि धारा का शक्ति यहां थोड़ा अधिक था यहां कम हो जाए, धारा की शक्ति में बदलाव नहीं होगा। तो प्राथमिक कुंडली में जितनी धारा होगी बच्चों यानी निवेशी शक्ति है ना, उतना ही आपका निर्गत शक्ति होगा। तो यहां आगे थोड़ा सा लिख लो कि यदि प्राथमिक कुंडली द्वितीय कुंडली में धारा आईएस और आईपी है, मतलब प्राथमिक में आईपी और आईएस, तो जो आपका प्राथमिक कुंडली का जो शक्ति होगा बच्चों, ये आपका ट्रांसफार्मर है, इसके जो प्राथमिक कुंडली की जो शक्ति होगी वही द्वितीय कुंडली की शक्ति होगी। अब ये शक्ति निकलता कैसे है, कितना वोल्टेज है प्राथमिक का और कितना धारा है, इससे शक्ति के बराबर होता है वी गुणा आई। ठीक है, द्वितीय कुंडली के लिए हो जाएगा आपका वी एस सेकेंडरी है इंटू आई एस. हमें क्या निकालना बच्चों, N S upon N P, तो N S upon N P नहीं, V S upon V P, तो वी एस, तो आप यहां पर I P रहने दो, इधर इधर ले आओ I S, ठीक है, इधर आपका वी एस है बच्चों और इसको ले जाओ वी पी, और ये आपका समीकरण आ, क्या हो जाएगा, पांच हो जाएगा। अब देखो V S upon V P, V S upon V P, तो समीकरण समीकरण चार व पांच से तुलना करो, समीकरण चार और पांच से तुलना करो। ये V S upon V P ये बराबर है किसके, N S upon N P के, N S upon N P के, और बराबर है I P upon I S के। ठीक है, इसको आप एक समीकरण भी दे सकते हो और इसी समीकरण से मुख्य रूप से निष्कर्ष निकलता है। थोड़ा आप समझ लेंगे बच्चों तो क्लियर हो जाएगा। जैसे पहला नंबर मैं ये कहता हूं, पहला नंबर ये कहता हूं कि मान लीजिए द्वितीय कुंडली में वोल्टेज कम है, वोल्टेज कम है, वोल्टेज कम है, ठीक है, किससे, प्राथमिक कुंडली से। वोल्टेज क्या है, कम है, वोल्टेज क्या है, कम है, थोड़ा समझिएगा। द्वितीय कुंडली में वोल्टेज कम है तो दु-, यदि वोल्टेज कम है मतलब वो अपचायी ट्रांसफार्मर है, अपचायी ट्रांसफार्मर है, तो अपचायी ट्रांसफार्मर में देखो यदि वीएस कम है तो एनएस कम होगा, सीधा सीधा समानुपाती है ना, तो एनएस जो है बच्चों वो छोटा हो जाएगा एनपी से। किंतु, किंतु जो धारा है, यदि मैं आपसे कह दूं कि ये धारा में क्या परिवर्तन होगा, तो भाई आईपी से ज्यादा आईएस में होगा, यानी कहीं ना कहीं जो आपका वोल्टेज कम तो हो रहा है, वोल्टेज वीएस मतलब द्वितीयक का है, तो वोल्टेज तो कम हो रहा है, तो फेरों की संख्या कम है। वैसे भी अपचायी ट्रांसफार्मर ने समझाया था कि द्वितीय कुंडली में फेरों की संख्या कम है, द्वितीय कुंडली में फेरों की संख्या प्राथमिक से कम है, तो वोल्टेज तो कम है, किंतु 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 आईएस जो है इसके व्युत्क्रम है, आईएस वीएस के व्युत्क्रम है, एनएस के व्युत्क्रम है, तो उल्टा हो जाएगा, किंतु द्वितीय कुंडली में जो धारक प्रबलता बढ़ जाती है। ठीक है, इसे आप लोग हिंदी में यहां पर लिख लेना भाई, कम समय में रिवीजन कराऊं इसलिए हिंदी नहीं लिख रहा हूं। दूसरा कंडीशन, यदि वीएस का मान बढ़ जाए, वीएस का मान बढ़ जाए मतलब द्वितीय कुंडली में जो वोल्टेज बढ़ जाए, तो कहीं ना कहीं ये जो आपका फेरों की संख्या भी अधिक होना चाहिए। ठीक है, किंतु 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 जो आपका आई, आईपी का मान है बच्चों, अब इस बार अधिक होगा किससे, आईएस से, मतलब सेकेंडरी का जो प्रबलता है वो कम हो जाएगा। मतलब जो उच्चाई ट्रांसफार्मर होता है, वीएस का मतलब अधिक मान है, यानी वोल्टेज अधिक है, वोल्टेज बढ़ाया है तो कहीं ना कहीं उसमें फेरों की संख्या अधिक तो है, किंतु धारक प्रबलता कम हो जाती है। इससे निष्कर्ष निकला बच्चों कि जो अपचायी ट्रांसफार्मर होता है उसके द्वितीय कुंडली में फेरों की संख्या अधिक होती है, प्राथमिक कुंडलों के सापेक्ष द्वितीय कुंडली फेरों की संख्या अधिक होती है और धारक प्रबलता को बढ़ाता है, धारक प्रबलता को बढ़ा देता है अपचायी ट्रांसफार्मर, वोल्टेज को कम करता है। दूसरा कंडीशन, ये हमारा उच्चाई ट्रांसफार्मर के लिए है। उच्चाई ट्रांसफार्मर में द्वितीय कुंडली में फेरों की संख्या अधिक होती है, प्राथमिक कुंडली से द्वितीय कुंडली में फेरों की संख्या अधिक होती है, किंतु किंतु धारक प्रबलता को कम कर देता है। ठीक है बच्चों, ये चीज हो गया। और यदि हम कोई पूछे कि परिणामन अनुपात क्या है बच्चों, तो परिणामन अनुपात याद रखिएगा, द्वितीय कुंडली में फेरों की संख्या और प्राथमिक कुंडली में फेरों की संख्या का अनुपात ही आपका परिणामन अनुपात कहलाता है। क्या? परिणामन अनुपात कहलाता है। ये आपका हो गया ट्रांसफार्मर का सिद्धांत। कम समय में समझाने की कोशिश करता हूं, ज्यादा टाइम पास करना नहीं है बच्चों, जितना मैं समझाया उतना आप लिख दोगे, नंबर मिल जाएगा। हाँ, इसका हिंदी आप लोगों का लिखना है, ठीक है। तो अभी मैं कम समय में कोशिश कर रहा हूं इसलिए हिंदी नहीं लिख रहा हूं, बाकी आप लोग समझदार हो, लिख लेना, ओके। जो आप लोग लेंस सूत्र बहुत आसानी से सीख जाओगे, बस थोड़ा सा समय देना होगा बच्चों। आप हमारे साथ यदि इसे लास्ट तक देखते हैं तो मैं गारंटेड कहता हूं एग्जाम में सीधा छाप के आएंगे, आपको दिक्कत नहीं होगी। बच्चों सबसे पहले बात करते हैं, हमारा ये उत्तल लेंस है, ये हमारा अवतल लेंस है। हम किसी एक लेंस के सहारे से हम पूरा थ्योरम निकालेंगे। सबसे पहले हम बात करते हैं, ये हमारा लेंस है, इसके सामने एक बिंदु वस्तु रखा हुआ है। लेंस में दो पृष्ठ है बच्चों, एक पृष्ठ यहां से प्रकाश किरण चलती है और एक सीधी चलती है। क्योंकि आपको पता होना चाहिए कि जब दो किरणें आपस में मिलती तभी प्रतिबिंब बनता है। जैसे मान लीजिए एक किरण यहां से चली बच्चों और सीधे चली गई, सीधे चली गई, एक प्रकाश किरण यहां से चली और अपवर्तन के फलस्वरूप यहां पर मिली और जहां पर मिली वहीं पर उसका प्रतिबिंब बना। हम पूरा डिटेल्स नहीं लिखेंगे, एग्जाम में जितना लिखना वही हम बताते हैं आपको कि माना ए बी और सी डी, ठीक है, दो पृष्ठों से मिलकर एक लेंस है, ठीक है बच्चों। अब लेंस के सम्मुख मुख अक्ष पर एक बिंदु वस्तु ओ रखा हुआ है, यहां से एक प्रकाश किरण चलती है सीधे प्रकाशिक केंद्र से, यहां पर प्रकाशिक केंद्र है, सीधे चली जाती है, और एक प्रकाश किरण यहां से चलती है, अपवर्तन के फलस्वरूप यहां पे मिलती है। तो पहले पृष्ठ का जो हमारा ए बी पृष्ठ है, इसके द्वारा प्रतिबिंब आई वन पर बना। क्या बच्चों, आई वन पर बना। लेकिन अंतिम जो प्रतिबिंब, यानी यहां से मैं कह दूं कि आई वन का दूरी जो होगा वो आपका we one होगा। क्या होगा, we one होगा। लेकिन फाइनल जो प्रतिबिंब बच्चों, फाइनल प्रतिबिंब कहां पर बनेगा, आई पर बनेगा। तो यहां से यहां तक की दूरी जो आपकी भी हो जाएगी, ठीक है, आप समझिएगा, ठीक है, फाइनल प्रतिबिंब, क्योंकि पहले पृष्ठ का प्रतिबिंब आई वन पर बना है, फिर जो I one है वो दूसरे के लिए वस्तु का आकार करता है, समझिएगा, I one जो है दूसरे के लिए वस्तु का आकार करता है और जो दूसरा पृष्ठ है उसका फाइनल प्रतिबिंब आई पर बनता है। यहां तक क्लियर बच्चों? तो हम मान के चलते हैं प्रकाशिक केंद्र से वस्तु की दूरी को हम क्या मानेंगे बच्चों, प्रकाशिक केंद्र से वस्तु की दूरी को यू मानेंगे। और ध्यान रखना है प्रकाश किरण की विपरीत दिशा में यदि हम लेते हैं तो माइनस लेकर चलेंगे, और प्रकाश किरण जैसे इधर चल रही है इसी दिशा में दूरी मापेंगे तो प्लस चलेंगे, ठीक है। मतलब प्लस और माइनस का चिन्ह कब लिया जाता है, प्रकाश किरण के दिशा के विपरीत यदि है तो माइनस, और प्रकाश किरण की दिशा में दूरी ले रहे हैं तो प्लस होगा। तो हमने कहा बच्चों वस्तु की दूरी यू है, हमारा I one की दूरी we one है और आई की दूरी भी है, ठीक है, ठीक है, कोई दिक्कत तो नहीं बच्चों, चीजें क्लियर है। पहले पृष्ठ द्वारा प्रतिबिंब I one पर बना और दूसरे पृष्ठ के लिए I one वस्तु का कार्य करेगा, फाइनल प्रतिबिंब आई पर बना। इतना क्लियर तो सब कुछ खत्म हो जाएगा। क्यों? क्योंकि भाई साहब वही चीज तुमने लिखा है कि वस्तु की दूरी, प्रतिबिंब की दूरी और लास्ट में जो आपका अंतिम प्रतिबिंब आई की दूरी भी है। अब हमने कहा जो ए बी पृष्ठ है इसका प्रतिबिंब आई पर बने तो अपवर्तन सूत्र से कोई बच्चा बता सकता है अपवर्तन सूत्र। यदि अपवर्तन सूत्र आपसे नहीं बन रहा तो फिर थ्योरम नहीं बनेगा। ध्यान रखिएगा अपवर्तन सूत्र मैं बार बार कह रहा हूं, अपवर्तन सूत्र पहले आपको याद रहना चाहिए। तो यहां पर मैं लिख देता हूं बच्चों, जिनको नहीं पता तो यहां पर आप लोग थोड़ा सा अपवर्तन सूत्र याद कर लें।
ये होता बच्चों mu upon V minus one upon U equal mu minus one upon R से, इसी से हम करेंगे। अब ये है क्या, थोड़ा सा समझने की कोशिश करेंगे। म्यू तो अपवर्तनांक है तो ये म्यू ही रहेगा। V क्या है, प्रतिबिंब की दूरी, तो पहले पृष्ठ के लिए v1 है प्रतिबिंब की दूरी, ध्यान रखना ये जो v रिप्रेजेंट करता है बच्चों ये प्रतिबिंब की दूरी है, तो पहले पृष्ठ के लिए प्रतिबिंब की दूरी v1 है, तो यहां पर मैं v1 करूंगा, प्लस ही रहेगा, जानते हैं क्यों, क्योंकि प्रकाश किरण इधर ही चल रही है और हम इधर ही दूरी माप रहे हैं। दूसरा कंडीशन, ये आपका u क्या है बच्चों, u ये वस्तु की दूरी है। अब कुछ लोग कहेंगे सर प्लस माइनस यहां पे नहीं लेंगे। देखिए जब हम इसका अपवर्तन सूत्र लेते हैं बच्चों, तो अपवर्तन सूत्र में ऑलरेडी प्लस माइनस चिन्ह संयोजित रहता है, तो यहां पर प्लस माइनस चिन्ह ना लेंगे तो भी चल जाएगा। अच्छा प्लस माइनस लेंगे तो दोनों में लेंगे तो आ जाएगा, यदि प्लस माइनस नहीं लेना तो किसी में नहीं लेना, दो कंडीशन है। जैसे यहां पर u का u हो जाएगा वस्तु की दूरी, यहां पर बच्चों म्यू माइनस वन ही रहेगा, लेकिन पहले के लिए त्रिज्या जो हो जाएगा आर वन हो जाएगा। इसको आप एक समीकरण दे दो। अब थोड़ा सा ये हमारा पहले पृष्ठ के लिए था, ए बी के लिए था, अब हम दूसरे पृष्ठ के लिए करेंगे। दूसरे पृष्ठ के लिए आई वन वस्तु का कार्य करता है और अंतिम प्रतिबिंब आई पर बनता है। तो यहां पर मैंने लिख दिया है कि दूसरे पृष्ठ के लिए आई वन वस्तु का कार्य करता है तथा अंतिम प्रतिबिंब आई पर बनता है। ठीक है, अब देखो बच्चों, ये जो अपवर्तनांक है ना, ये भी थोड़ा सा चेंज हो जाएगा, थोड़ा सा चेंज हो जाएगा बच्चों। जैसे म्यू है तो हम जब बदलते हैं तो वो उल्टा हो जाता है, तो म्यू का हो जाएगा वन अपान म्यू, ठीक है। और ये आपका v क्या है, v क्या है, वो आपका प्रतिबिंब का दूरी बच्चों। तो पहला जो आई वन है ये दूसरे के लिए वस्तु का कार्य करता है और आई जो है ये प्रतिबिंब है, तो इसकी दूरी भी है तो भी ही लेंगे, ध्यान रखिएगा। तो यहां पर भी लेंगे बच्चों, ठीक, minus one upon U, U होता है लेकिन यू क्या है, यू जो बच्चों वस्तु का आकार, वस्तु कौन है, वस्तु इसके लिए कौन है, दूसरे पृष्ठ के लिए ये आई वन है, तो इसकी दूरी we one है, ठीक है। इसी में लोग कंफ्यूज हो जाते हैं कि सर कैसे कैसे आ गया, यहां भी we one यहां भी वन। देखो पहले पृष्ठ के लिए we one जो है प्रतिबिंब की दूरी है, लेकिन दूसरे पृष्ठ के लिए we one जो है ये वस्तु का कार्य करता है तो वस्तु की दूरी है। फिर से समझिए, पहले पृष्ठ के लिए we one प्रतिबिंब की दूरी है क्योंकि इसका प्रतिबिंब यहां पर बना है, लेकिन जब दूसरे पृष्ठ की बात आ जाती है बच्चों तो दूसरे पृष्ठ के लिए we one वस्तु की दूरी है, यानी वस्तु का कार्य करता है वन, इसलिए यहां पर बच्चों म्यू माइनस वन तो एक बट्टा म्यू माइनस वन और आर का हो जाएगा are to. दोनों पक्षों में यदि म्यू का गुणा कर दें, यहां पर हम लिख दें बच्चों म्यू की जगह एक बटा म्यू क्यों लिखा हमने, क्योंकि प्रकाश किरण सघन माध्यम से विरल माध्यम में प्रवेश कर रही है, ठीक है, उल्टा हो रहा है, ठीक है, उल्टा हो रहा बच्चों, ठीक है, उल्टा होने के कारण। अब बच्चों म्यू का गुणा कर दें तो यहां पर म्यू का गुणा करेंगे तो खत्म हो जाएगा, तो एक बट्टा भी बचेगा। म्यू का गुणा करेंगे तो म्यू अपान भी वन हो जाएगा बच्चों। फिर यहाँ पर यदि हम म्यू का गुणा करेंगे तो ये म्यू का गुणा करेंगे तो ये कट जाएगा तो एक बचेगा। यहाँ पर म्यू का गुणा करेंगे तो म्यू अपान are to हो जाएगा। इसको आप समीकरण दो दे दो और कुछ ना करो, समीकरण आप एक और दो को जोड़ दो। समीकरण एक और दो को जोड़ने पर, समीकरण एक व दो को जोड़ने पर थोड़ा सा ध्यान दीजिएगा, थोड़ा सा, बहुत जल्दी थ्योरम आ जाएगा। देखो बच्चों, ये प्लस है, ये माइनस है, तो कट जाएगा, तो बचेगा क्या, एक बटा भी माइनस एक बटा यू. जरा ध्यान दो, ये प्लस ये माइनस कट जाएगा, एक बटा you minus में बचेगा और ये प्लस में बचेगा। इधर का तो सब कुछ सेम रहेगा, mu minus one upon R one plus का बच्चों one minus mu upon R two. अब यहां से थोड़ा सा मैं आपसे कह दूं कि वन अपान भी रहने दो, यहां पर वन अपान यू रहने दो, इन दोनों में से कुछ कॉमन ले लो, जैसे म्यू माइनस वन लेता हूं, यहां पर बचेगा एक बटा आर वन, लेकिन सर यहां पे तो वन माइनस म्यू है और हमने म्यू माइनस वन लिया है, तो एक काम करो ना, इससे माइनस कॉमन ले लो, तो आपका वही मिल जाएगा जो यहां पर लिखा है। और इसको आप दे दो समीकरण तीन, क्या दे दो बच्चों, समीकरण तीन। अब थोड़ा सा कंडीशन यहां से लगाऊंगा मैं, थोड़ा सा कंडीशन ध्यान रखिएगा कि यदि u अनंत पर, मतलब वस्तु की दूरी अनंत हो, है ना, यानी वस्तु अनंत पर हो, यदि, यदि u बराबर इनफाइनाइट अनंत पर हो, तो यदि वस्तु अनंत पर हो तो जो आपका प्रतिबिंब है फोकस पर बनता है, सही है कि नहीं? यानी वस्तु यदि अनंत पर है तो v बराबर f होगा, यानी प्रतिबिंब जो है फोकस पर बनेगा। क्लियर है? मतलब यहां पर देखिएगा, यहां पर देखिएगा ना, कंफ्यूज हो जाओगे आप। यहां पर देखिए एक बटा भी, भी मतलब प्रतिबिंब की दूरी, तो एक बटा एफ, प्रतिबिंब कहां पर बन रहा है, एफ पर। कब? जब, जब वस्तु कहां पर है, अनंत पर, मतलब एक बटा अनंत। नहीं लोग कंफ्यूज हो जाएंगे ना कि सर ये क्या बता दिए आप। ठीक है, म्यू माइनस वन हो गया बच्चों, और आपका हो गया one upon R one minus one upon R two. अब देखो इसको यदि हम बात करें इसको, तो ये पूरा एक बटा अनंत जीरो कर देता है, तो बचता है एक बटा एफ बराबर म्यू माइनस वन एक बटा आर वन माइनस एक बटा are to. ठीक है बच्चों, ये आपका समीकरण कौन सा, तीन से चार हो गया। और ये जो समीकरण चार है यही लेंस निर्माता सूत्र है, इसे ही, इसे ही, इसे ही लेंस निर्माता सूत्र कहते हैं, लेंस निर्माता सूत्र कहते हैं। बच्चों सीधा क्वेश्चन पूछा जाता है, क्वेश्चन पहले आप लोग देख लो कि दिष्टकरण क्या है, अर्ध तरंग दिष्टकारी के रूप में पीएन संधि डायोड का वर्णन। एक तो आपका परिपथ का चित्र, फिर कार्य विधि, निवेशी विभव और निर्गत विभव का समय के साथ परिवर्तन आरेख, जो कि ये आपका आरेख बना हुआ है, ये आपका पूरा का पूरा है नामांकित चित्र। दूसरा बच्चों ये आपका है क्या, निवेशी विभव और निर्गत विभव का आरेख। बिल्कुल मैं आपसे कहूंगा कि भाई साहब आप लोगों को क्या ये बन रहा है या नहीं बन रहा है, ये बात छोड़ो ना, मैं गारंटेड ये कहता हूं कि इस वीडियो को देखने के बाद बच्चों आप लोगों को कभी नहीं भूलेगा। चलिए शुरू करते हैं। सबसे पहले बात क्या करते हैं बच्चों, दिष्टकरण। ये दिष्टकरण है क्या या दिष्टकारी किसे कहते हैं? जैसे मान लीजिए हमारे पास प्रत्यावर्ती धारा है, उसको दिष्ट धारा में बदलना है, हमें, हमारे पास क्या है, प्रत्यावर्ती धारा है और उसको हमको दिष्ट धारा में बदलना है। तो ये बदलने की क्रिया बच्चों दिष्टकरण कहलाती है और जो हमारा उपकरण होता है वो दिष्टकारी कहलाता है। ठीक है, दिष्टकरण दिष्टकारी में क्लियर हुआ कि हमारे पास प्रत्यावर्ती धारा है। पॉइंट बाय पॉइंट बात करेंगे बच्चों, हमारे पास प्रत्यावर्ती धारा है। क्या? प्रत्यावर्ती धारा। ठीक है, इस प्रत्यावर्ती धारा को दिष्ट धारा में यदि हम बदलना चाहते हैं, किसमें बच्चों? दिष्ट धारा में बदलना चाहते हैं, तो ये जो प्रक्रिया है वो दिष्टकरण कहलाता है। क्या कहलाता है? दिष्टकरण कहलाता है। और बच्चों जो उपकरण होता है, जो उपकरण, उसी उपकरण को हम दिष्टकारी कहते हैं। क्या बोलते हैं? दिष्टकारी। यानी प्रत्यावर्ती धारा को दिष्ट धारा में बदलना ही दिष्टकरण कहलाता है। अब बच्चों प्रत्यावर्ती धारा को दिष्ट धारा में बदलना है तो हम एक पीएन संधि डायोड का प्रयोग करते हैं। ये जो हमारा पीएन संधि डायोड है, यहां पर आप देख लीजिए पीएन संधि क्या है। जब पी प्रकार का अर्धचालक और एन प्रकार का अर्धचालक मिलता है तो पीएन संधि डायोड का निर्माण होता है। इसका कुछ बेसिक फैक्ट मैं आपको बताता हूं बच्चों। जैसे मान के चलते हैं ये हमारे पास पीएन संधि है, देखिएगा थोड़ा सा आप लोग देखिएगा, ये हमारा पीएन संधि है, ठीक है, ठीक है, ये हमारा पीएन संधि है बच्चों। अब इस पीएन संधि को, इस पीएन संधि को यदि किसी बैटरी के, बैटरी के धन सिरे से जोड़ दिया जाए, ठीक है, और एन वाले भाग को बैटरी के ऋण सिरे से, तो ये हमारा अग्र बायस कहलाता है। क्या? अग्र बायस। क्या कहलाता है बच्चों? अग्र बायस। और अग्र बायस में से जब अग्र बायस में रहता है तो विद्युत का चालन होता है। दो चीज आपको तैयार रखना है, बाकी बहुत आसान है। ये हमारा अग्र बायस यदि है तो विद्युत का चालन आसानी से होगा, लेकिन वहीं पे इसी पीएन संधि डायोड को देखिएगा बच्चों, ये हमारा पीएन संधि डायोड हो गया, इसी को यदि बैटरी के पी क्षेत्र का हम ऋण से और एन क्षेत्र का हम धन से जोड़ देते हैं तो ये हमारा ये पश्च बायस में चला जाता है बच्चों, पश्च बायस में चला जाता है। किसमें? पश्च बायस में, और धारा प्रवाहित नहीं होती है। दो कंडीशन है, जब पीएन संधि अग्र बायस में होता है तो धारा प्रवाहित होता है, जब पीएन संधि डायोड पश्च बायस में होता है तो धारा प्रवाहित नहीं होता, ना के बराबर होता है। दो कंडीशन है। ऐसा क्यों समझा रहे हो सर? समझाने का रीजन ये है कि जैसे हम मान लीजिए प्रत्यावर्ती धारा की बात करते हैं तो प्रत्यावर्ती धारा दो चीज में चलता है, इस प्रकार से ये, ये क्रम है प्रत्यावर्ती धारा का बच्चों, ठीक है। प्रत्यावर्ती एक ऊपर वाला धनात्मक चक्र मानते हैं, ऋणात्मक चक्र, तो एक बार धन होगा, जब धन होगा तो ये आपका धन से जुड़ा रहेगा ना, तो जब धन से जुड़ा रहेगा बच्चों तो अग्र बायस कहलाएगा। लेकिन यही धारा आकर के इसके पास ऋण के पास आया तो वह पश्च बायस, ये ऊपर वाला धन ऋण धन ऋण धन ऋण, ये चीज आपको समझना है। अब आप कहोगे सर ये कहां समझा रहे हो, कहां पॉइंट की बात करो, थोड़ा सा देखो। दिष्टकरण, प्रत्यावर्ती धारा को दिष्ट धारा में परिवर्तित करने की क्रिया दिष्टकरण कहलाती है। अब इसमें हम क्या-क्या प्रयोग करते हैं बच्चों देखिएगा, डायग्राम में यहां पर देखिएगा, ये हमारा ट्रांसफार्मर है, ट्रांसफार्मर का प्राथमिक कुंडली है, द्वितीय कुंडली। प्राथमिक कुंडली में हमारा एक प्रत्यावर्ती धारा स्रोत जुड़ा हुआ है, यहाँ पे प्रत्यावर्ती धारा स्रोत हम कह सकते हैं, यहाँ से प्रत्यावर्ती धारा आ रहा है। और द्वितीय कुंडली के साथ बच्चों एक सिरे में, यहाँ पर एक सिरे पर एक आपका पीएन संधि डायोड जुड़ा है और दूसरे सिरे पर लोड जुड़ा है। लोड का मतलब जहां, जहां से हम धारा प्राप्त करते हैं। फिर से समझिएगा हम किस प्रकार से जोड़ के रखे हैं, थोड़ा सा समय देना पड़ेगा, बाकी कोई दिक्कत नहीं है बच्चों। हम ये कह रहे हैं ट्रांसफार्मर है, हमारे पास ट्रांसफार्मर में दो कुंडली है, एक प्राथमिक एक दूसरी। ये आपका प्राइमरी और ये सेकेंडरी कुंडली है, पहले से बता देता हूं, ठीक है। प्राइमरी कुंडली में एक प्रत्यावर्ती धारा स्रोत जुड़ा है, द्वितीय कुंडली में एक सिरे पर, एक सिरे पर आपका पीएन संधि डायोड और दूसरे सिरे पर लोड जुड़ा हुआ है, क्योंकि भैया ये हमारा प्रत्यावर्ती धारा यहां से आएगा और इससे हम दिष्ट धारा निकालेंगे। भाई यही तो हम प्रक्रिया पढ़ रहे हैं, प्रत्यावर्ती धारा का दिष्ट धारा में रूपांतरण, प्रत्यावर्ती धारा का दिष्ट धारा में रूपांतरण। तो यहां से जो हमारा करंट आने वाला बच्चों वो एसी करंट आएगा, ठीक है, और ये प्राथमिक कुंडली में आएगा और प्राथमिक कुंडली से प्रेरण की क्रिया के द्वारा द्वितीय कुंडली में उत्पन्न होगा। क्योंकि आप सबको पता होना चाहिए ट्रांसफार्मर का काम क्या है, वोल्टेज को घटाना या बढ़ाना। ये आपका अपचायी ट्रांसफार्मर है। कैसा ट्रांसफार्मर है? अपचायी। तो यदि यहाँ पे एसी करंट आया है तो ये इसके वोल्टेज को थोड़ा सा कम करता है। क्या करता है बच्चों? वोल्टेज को कम करता है, इतना ध्यान रखना। ट्रांसफार्मर में दो कुंडली होती है, है ना, प्राथमिक और द्वितीयक। तो यदि प्राथमिक में ज्यादा है द्वितीयक में कम, तो वोल्टेज को क्या करता है? कम करता है। ये चीज हमेशा याद रखना। तो ये ट्रांसफार्मर है। जैसे इसमें हम क्या करते हैं, प्रत्यावर्ती धारा आरोपित करते हैं, यानी वोल्टेज लगाते हैं, तो द्वितीय कुंडली में प्रेरित धारा उत्पन्न हो जाती है। ये सबको पता है ना। विद्युत चुंबकीय प्रेरण की क्रिया से प्राथमिक कुंडली में धारा बहाने पर द्वितीय कुंडली में ऑटोमेटिक प्रेरित धारा उत्पन्न हो जाती है। अब ये जो प्रेरित धारा होती है बच्चों, श्रृंग और गर्त के रूप में, श्रृंग और गर्त के रूप में चलती है। अभी मैंने आपको समझाया किस प्रकार से श्रृंग और गर्त के रूप में चलती है। एक बार आरेख ऊपर की ओर चलेगा, एक बार नीचे की ओर आरेख। कोई भी धारा बच्चों इस प्रकार से चलती है, प्रत्यावर्ती धारा है तो कुछ इस प्रकार से चलेगी, ठीक है, ऊपर फिर नीचे, फिर ऊपर फिर नीचे, फिर ऊपर फिर नीचे। ये आपके प्रत्यावर्ती धारा का है। इसीलिए जो ऊपर वाला भाग है ना, ये निवेशी कहलाता है। निवेशी मतलब अंदर जाने वाला, निवेशी प्रत्यावर्ती वोल्टेज, ठीक है। अभी तो आप समझो, बाकी चित्र डायग्राम सब बना लोगे, चिंता ना करो। ये कहानी हो गया किस प्रकार से हमने इसकी रचना की है, इसलिए भाई बताया है ना, परिपथ का नामांकित चित्र। तो परिपथ में हमारा टी ट्रांसफार्मर है, ये हमारा एसी के प्रत्यावर्ती धारा है, निवेशी प्रत्यावर्ती वोल्टेज है। टी ट्रांसफार्मर हो गया, वो भी अपचायी है बच्चों, कैसा अपचायी है, ठीक है। आर हमारा ये लोड है, लोड का मतलब जहां से हम निवेश निर्गत कराएंगे, और इस जो हमारे पास पीएन संधि डायोड है इस द्वितीय कुंडली के साथ जुड़ा हुआ है। अब इसमें होता क्या है, हमने कहा कि जब इसमें से प्रत्यावर्ती धारा या वोल्टेज लगाया हमने, तो प्रेरण के फलस्वरूप जो सेकेंडरी कुंडली है इसमें प्रेरित धारा उत्पन्न होती है। सही है कि नहीं? क्लियर है, चीजें समझ में आया।
यहां से बच्चों जैसे इसमें प्रेरित धारा उत्पन्न होती है तो धारा का पहले ऊपर वाला भाग, ऊपर वाला भाग और नीचे वाला भाग, तो पहले कौन सा भाग आएगा, ये धनात्मक चक्र। तो प्रथम अर्ध चक्र में, प्रथम अर्ध चक्र में देखो, प्रथम अर्ध चक्र में ये जो ए है धनात्मक होता है, और जब ये धनात्मक होता है तो हमने कहा कि जब ए आपका धनात्मक है, ए आपका धनात्मक है और पी का संबंध जब धन से होता है तो ये आपका अग्र बायस में रहता है। प्रथम अर्धचक्र में द्वितीय कुंडली की बात करें, जो ए है वो धनात्मक है और बी आपका ऋणात्मक है, दोनों भाग है, तो एक वाला भाग धन है तो एक वाला ऋणात्मक होगा। तो ए हमारा धनात्मक है और जब धनात्मक है बच्चों तो कहीं ना कहीं पीएन जो संधि डायोड है ये आपका अग्र अभिनत रहता है, और जब अग्र बायस रहता है तो इसमें धारा प्रवाहित होती है आसानी से, ठीक है। लेकिन वहीं पर जब द्वितीय अर्धचक्र की बात करते हैं तो उल्टा हो जाता है। द्वितीय अर्धचक्र में ये आपका नीचे वाला भाग होता है, इस स्थिति में ए ऋणात्मक हो जाता है और बी धनात्मक हो जाता है, ए ऋणात्मक हो जाता है और बी धनात्मक। जब ए ऋणात्मक हो जाता है बच्चों, इस स्थिति में जो डायोड है वो उत्क्रम अभिनत में हो जाता है, अर्थात पश्च अभिनत में हो जाता है, जिसके कारण आर में से धारा नहीं बहती है, ठीक है। अगले चक्र में पुनः यही अभिनत होता रहता है, यही क्रिया होता रहता है कि फिर से हम बात करते हैं, फिर अगले चक्र में जब अगले चक्र में पहुंचे तो फिर से धन में पहुंचे, जब फिर से धन में पहुंचे तो ए धन में हो गया और बी ऋण में हो गया। जब ए धन में हो गया तो ए में से धारा पी में से होकर जाने लगता है, मतलब पीएन संधि डायोड अग्र अभिनत में होता है और इससे लोड में से धारा हमें मिलता है। लेकिन फिर से अगले अर्धचक्र में पहुंचते हैं, जैसे ही ऋण में पहुंचते हैं तो फिर से ए वाला ऋण में हो गया और बी धन में हो गया। जब ए ऋण में हो गया तो ये आपका पश्च अभिनत में चला गया और पश्च अभिनत के कारण धारा प्रवाहित यानी लोड में से धारा नहीं मिला। कहानी समझ में आ गया होगा, इतना ही है भाई, इतना ही है बाबू, थोड़ा समझो। मैं ये कह रहा था पहले अर्धचक्र में, पहले अर्धचक्र में जैसे ही मान लीजिए हम कहते हैं कि ट्रांसफार्मर के प्राथमिक कुंडली में प्रत्यावर्ती वोल्टेज लगाया गया, प्रेरित धारा हमारे एस में यानी कुंडली में, तो जो हमारा प्रेरित धारा है पहले जब धन है बच्चों, क्या है, धन है, ये ऊपर वाला धन है ना, जब ये धन है तो हमारा ए वाला धनात्मक सिरा हो जाता है, यानी ए जो है बी के सापेक्ष अधिक धनात्मक विभव पर होता है। अब इसको तरीके से समझाता हूं, ए जो है बी के सापेक्ष अधिक धनात्मक विभव पर होता है। जब ये विभव पर होता है धनात्मक पर, तो जब आपका, आपने पढ़ा है कि पी का संबंध धन से होता है, बैटरी के धन सिरे से, ये पी का संबंध बैटरी के धन सिरे से धनात्मक पर है तो अग्र बायस, और जब ये अग्र बायस में यानी पी का संबंध धनात्मक विभव से है तो अग्र बायस में है, अग्र अभिनत में है, जिसके कारण इसमें से धारा प्रवाहित होती है और लोड आर में से धारा मिलता है, सी से डी की ओर धारा प्रवाहित होगा, लोड आर है, चाहे इसमें बल्ब लगाओ चाहे कुछ भी करो। लेकिन वहीं पे जब द्वितीय अर्धचक्र की बात करते हैं, जब द्वितीय अर्धचक्र में होते हैं बच्चों, द्वितीय अर्धचक्र में थोड़ा समझिए, द्वितीय अर्धचक्र में जैसे ही पहुंचेंगे तो द्वितीय अर्धचक्र में क्या होगा, द्वितीय अर्धचक्र में यह होगा कि भाई साहब ए जो है ऋणात्मक विभव पर हो जाता है बी के सापेक्ष, तो इस स्थिति में इसमें से धारा नहीं बहेगा, तो द्वितीय अर्धचक्र में धारा नहीं बहेगा, ठीक है। कहीं ना कहीं पहला जो धनात्मक था तो धारा बहा, ये हम कहते हैं निवेशी, ये निर्गत हो गया, निर्गत मतलब जो प्राप्त होता है। पहले समझ लो, फिर जैसे हम तीसरे में गए तो फिर से धनात्मक हुआ, तो फिर जब धनात्मक हो गया बी के सापेक्ष फिर से धनात्मक हो गया, तो ये आपका अग्र अभिनत में हो गया। जब अग्र अभिनत में हो गया तो अग्र अभिनत में धारा तो बहती है, तो धारा फिर से बहा, इसलिए इसमें धारा बह रहा है, इसमें चला, इसमें बहा। फिर जब बच्चों अगले चक्र में जब हम फिर से ऋण की ओर चलेंगे तो जैसे ही ऋण में पहुंचते हैं तो ए ऋणात्मक विभव पर हो जाता है, इस स्थिति पर यह पश्च अभिनत में हो जाता है, पश्च अभिनत से धारा नहीं बहती है तो इसमें फिर से धारा नहीं बहेगा, यही क्रम चलता रहता है। देखो बच्चों थोड़ा समझो, जब ट्रांसफार्मर टी के प्राथमिक कुंडली में प्रत्यावर्ती वोल्टेज लगाया जाता है तो द्वितीय कुंडली में प्रेरित धारा वोल्टेज हो जाता है। ये तो पहले क्लियर है कि प्राथमिक कुंडली में धारा बहाएंगे तो द्वितीय कुंडली में प्रेरण की क्रिया से धारा प्रेरित हो जाता है। अब देखो प्रथम अर्धचक्र में द्वितीय कुंडली का सिरा ए धनात्मक विभव पर होता है, मैंने पहले ही बताया ए जो है धनात्मक, प्रथम अर्धचक्र में ए धनात्मक पर होगा और बी ऋणात्मक पर। इस स्थिति में डायोड अग्र अभिनत होगा। जब ए धनात्मक है तो अग्र अभिनत, अग्र अभिनत है धारा सी से डी की ओर प्रवाहित होता है। लेकिन द्वितीय अर्धचक्र में, द्वितीय अर्धचक्र में जैसे ऋण की ओर जाएंगे बच्चों, ये हम थोड़ा सा डायग्राम में चलते हैं, ये ऋण, ये प्रथम अर्धचक्र था, नीचे वाला द्वितीय अर्धचक्र, जैसे द्वितीय अर्धचक्र में चलते हैं तो ए बी के सापेक्ष ऋण हो जाता है, ए जो है बी के सापेक्ष ऋण हो जाता है। जब ऋण हो जाता है तो ये पश्च अभिनत में चला जाता है, मतलब उत्क्रम अभिनत में होगा, जिससे धारा प्रवाहित नहीं होगा। इससे अगले चक्र में डायोड पुनः अग्र अभिनत में होगा, जिससे आर से पुनः धारा प्रवाहित होगी। यही क्रम चलता रहता है और निवेशी प्रत्यावर्ती वोल्टेज में प्रथम अर्धचक्र में लोड में से धारा प्रवाहित होती है, द्वितीय अर्धचक्र में नहीं होता, इसलिए इसे आधा बोलते हैं। अब आधा का कहने का तात्पर्य क्यों हुआ? आधा कहने का तात्पर्य, ये ग्राफ क्या था, ये ग्राफ क्या था, ग्राफ फिर से मैं बना के बता देता हूं ताकि आप लोगों को जिंदगी में कभी ना भूलने पाए। मैं ये कहता हूं, थोड़ा सा समझिएगा, ये दो हमारे पास लाइन है और लाइन में थोड़ा सा इस तरीके से मैं खींच देता हूं ताकि आपको समझा सकूं, सिर्फ समझाने के लिए खींच रहा हूं, बाकी डायग्राम आप लोग स्क्रीनशॉट ले लेना, बना लेना। मैं ये कहता हूं बच्चों, ये आपका निवेशी है, क्या है निवेशी, प्रवेश करने वाला, ये आपका निर्गत है जहां से निकला है, ठीक है, निर्गत सिग्नल है। जब ये आपका धनात्मक में था तो ए धन में था तो ये आपका अग्र अभिनत में था, इस कारण से धारा बह रही थी तो धारा बह गया, ठीक है। फिर जब ये ऋणात्मक में हुआ, नीचे की ओर चला, तो क्या धारा बहा, निर्गत में धारा नहीं मिला, तो इसको छोड़ दो। फिर से जब बात करते हैं तृतीय में, जब ये धन में आया तो इसमें फिर से धारा बहा, जब ये ऋण में आया तो धारा नहीं बहा, ठीक है। फिर जब धन में पहुंचेगा तो फिर से धारा, तो देखो आधा में बहा, आधा में नहीं बहा, फिर आधा बहा, आधा नहीं बहा, इसीलिए इसे बोलते हैं अर्ध चक्र। क्या बोलते हैं बच्चों? अर्ध चक्र बोलते हैं। पीएन संधि डायोड का अर्ध चक्र। बच्चों दिष्टकरण क्या है? पीएन संधि डायोड का पूर्ण तरंग दिष्टकारी रूप बताइए। हमने अर्ध तरंग दिष्टकारी का आपको बताया था, शायद यदि उस वीडियो को आप लोग देखे होंगे तो ये आसानी से समझ में आएगा। सबसे पहले बात करते हैं बच्चों दिष्टकरण है क्या। जैसे हमारे पास प्रत्यावर्ती धारा है, इस प्रत्यावर्ती धारा को हम दिष्ट धारा में बदलना चाहते हैं तो ये बदलने की क्रिया ही दिष्टकरण है। मतलब दिष्ट धारा में बदलने की क्रिया किस धारा को? प्रत्यावर्ती धारा को बदलने की क्रिया बच्चों आपका दिष्टकरण कहलाता है। यानी प्रत्यावर्ती धारा को दिष्ट धारा में बदलने की जो क्रिया है वो आपका दिष्टकरण कहलाता है। और जिस उपकरण से हम बदलते हैं उसे बोलते हैं दिष्टकारी। क्या बोलते हैं बच्चों? दिष्टकारी। तो यही हमारा दिष्टकारी उपकरण यहाँ पर है जिसमें अपन पीएन संधि डायोड का प्रयोग करते हैं। यहाँ पर आप थोड़ा सा देखिएगा बच्चों, ये हमारा ट्रांसफार्मर है। ट्रांसफार्मर में दो कुंडली है, एक प्राथमिक कुंडली जिसे हम बोलते हैं प्राइमरी और दूसरा हमारा सेकेंडरी। अब प्राथमिक कुंडली में एक आपका प्रत्यावर्ती धारा स्रोत जुड़ा हुआ है, ठीक है, और द्वितीय कुंडली में आपके पास देखिए पीएन संधि डायोड D1 और D2 दो डायोड जुड़े हैं, साथ में इसमें लोड जुड़ा हुआ है। लोड का मतलब जिसमें हम धारा को प्राप्त करते हैं। जैसे मान लीजिए प्राइमरी कुंडली में से हम धारा लगाया यानी प्रत्यावर्ती वोल्टेज लगाया तो ये सेकेंडरी कुंडली में गया, फिर सेकेंडरी कुंडली में पीएन संधि डायोड है, इसी के माध्यम से इसको दिष्ट धारा में बदला जाता है। ये तो हो गया डायग्राम, क्योंकि क्वेश्चन पूछा जाता है घुमा फिरा के। देखिए ना क्वेश्चन, परिपथ का नामांकित चित्र, कार्यविधि, निवेशी विभव और निर्गत विभव। जैसे यहां पर देखिए ये निवेशी है, निर्गत है। निवेशी मतलब जो प्रवेश कराया जाता है, निर्गत मतलब जो निकलता है। अब थोड़ा सा इसके पहले बेस में चलते हैं तभी क्लियर हो पाएगा, नहीं तो आपको समझ में नहीं आएगा। बच्चों आप सबको पता है कि जो पीएन संधि क्या है, जब पी प्रकार का अर्धचालक और एन प्रकार का अर्धचालक मिलता है तो पीएन संधि बनाता है। क्या बनाता है? पीएन संधि, जिसे हम कुछ इस प्रकार से दर्शाते हैं। ये हमारा पीएन संधि है, पीएन संधि डायोड, ठीक है, ये हमारा बच्चों पीएन संधि है। अब इसमें एक प्रोसेस होता है कि यदि किसी परिपथ में जोड़ते समय यदि इस पी के क्षेत्र को बैटरी के धन सिरे से जोड़ा जाए, बैटरी के धन सिरे से जोड़ा जाए बच्चों, और एन क्षेत्र को बैटरी के ऋण सिरे से जोड़ा जाए, तो ये हमारा कहलाता है अग्र अभिनत। क्या कहलाता है? अग्र अभिनत। और इस अग्र अभिनत में धारा बहती है। इसी का मेन खेल है, इसी का मेन खेल है, थोड़ा समझ लेना, बाकी मैं गारंटेड कहता हूं कभी नहीं भूलेगा, बस थोड़ा समझो। यही पीएन संधि का मेन खेल है। पीएन संधि कैसे बना? पी प्रकार और एन प्रकार के अर्धचालक के मेल से। अब जब इसको हम किसी परिपथ में जोड़ते हैं, यदि पी का क्षेत्र धन से है और एन का क्षेत्र ऋण से है, तो ये आपका अग्र अभिनत होता है और अग्र अभिनत में धारा बहती है। इसका बड़ा लंबा प्रोसेस है समझाने के लिए कि कैसे बहती है, होल इलेक्ट्रॉन का संयोग किस प्रकार से होता है, सहसंयोजी बंध कैसे टूटता है, उससे मतलब नहीं है। यहां पर यह समझना है कि पी का संबंध यदि धनात्मक से है और एन का संबंध ऋणात्मक से है, यानी पी वाला भाग यदि धन से जुड़ा है तो वह अग्र अभिनत में है और इससे धारा बहती है।
वहीं पे बच्चों, वहीं पे थोड़ा सा इसका यदि अपोजिट कर दें, इसका अपोजिट कर दें, मतलब इस P का संबंध बैटरी के ऋण सिरे से कर दें, किससे? ऋण सिरे से, और N का संबंध बैटरी के धन सिरे से कर दें। इस स्थिति में, इस स्थिति में ये आपका पश्च अभिनत कहलाता बच्चों। क्या? पश्च बायस कहलाता है या पश्च अभिनत कहलाता है, और इसमें धारा नहीं बहती। फिर से समझना, जब P का संबंध, जैसे हमारा ये पीएन संधि डायोड है, जब P का संबंध बैटरी के धन सिरे से होता है या धनात्मक विभव पर होगा तब ये अग्र अभिनत होगा और धारा बहेगी। वहीं पे जब P का संबंध बैटरी के ऋण सिरे से होगा या आपका ऋणात्मक विभव से होगा तब ये पश्च अभिनत में होगा और इस स्थिति में धारा नहीं बहती। मतलब यहां पे जो पीएन संधि डायोड है, यदि ये अग्र अभिनत में है तो धारा बहेगी, यदि यहां पे पीएन संधि डायोड है, यदि ये अग्र अभिनत में है तो धारा बहेगी। और यदि ये कोई भी यदि पश्च अभिनत होगा, कहीं ना कहीं मतलब आपको पता है कि यदि एक सिरा धन है तो एक ऋण होगा, तो यदि एक सिरा धन है तो ये अग्र अभिनत में है और नीचे वाला पश्च अभिनत में है। जब ये अग्र अभिनत होगा तो ये पश्च अभिनत होगा। थोड़ा समझने की कोशिश करें, मतलब यदि पीएन संधि डायोड अग्र बायस में है तो उसमें धारा बहती है, पीएन संधि डायोड यदि पश्च बायस में है तो धारा नहीं बहती। अच्छा, ये अग्र बायस कब होता है? जब पी का संबंध धनात्मक से होता है। पश्च बायस कब होता है? जब पी का संबंध ऋणात्मक से होता है। इतना क्लियर? तो थोड़ा सा लिखना भी है आपको, दिष्टकरण किसे कहते हैं। प्रत्यावर्ती धारा को दिष्ट धारा में बदलने की प्रक्रिया दिष्टकरण कहलाती है। जो उपकरण प्रत्यावर्ती धारा को दिष्ट धारा में बदलती है उसे दिष्टकारी कहते हैं। यदि हमने डायग्राम की बात की बच्चों, तो ये पूरा डायग्राम हमने बनाया था। इस चित्र में आप लोग टी को देख रहे हैं, ट्रांसफार्मर है, ये प्राथमिक कुंडली द्वितीय कुंडली है। इसमें हमारा बच्चों ये जो हमारा आर है, ये आर है लोड है बच्चों, क्या है? आर है। धारा जो है सी से डी की ओर बहती है और डी वन और डी टू पी एन संधि डायोड आर लोड है। ये चीज आपका क्लियर हो गया, ठीक है। ये प्रत्यावर्ती वोल्टेज निवेशी, मतलब यहां से हम प्रत्यावर्ती वोल्टेज आरोपित करते हैं, द्वितीय कुंडली में प्रेरित होता है। आप सबको पता है कि भाई साहब प्रेरण की क्रिया, प्रेरण की क्रिया क्या होती है? जब हम प्राथमिक कुंडली में धारा बहाते हैं तो प्रत्यय चुंबकीय फ्लक्स में परिवर्तन होता है, फलस्वरूप प्रेरित विद्युत वाहक बल उत्पन्न होता है और प्रेरित धारा बहती है। वही हमारा यहां पर प्रेरित धारा होता है, है ना। अब ये जब धारा जाता है, अब यहां से कहानी है, समझिएगा कि जैसे ही हम प्राथमिक कुंडली में प्रत्यावर्ती वोल्टेज आरोपित किए तो द्वितीय कुंडली में प्रेरित धारा उत्पन्न हो गई। अब ये प्रत्यावर्ती धारा किस रूप में चलती है बच्चों, सबको पता है, श्रृंग गर्त, श्रृंग गर्त, श्रृंग गर्त, श्रृंग गर्त, श्रृंग गर्त। ऊपर वाले को धनात्मक विभव, ऋणात्मक, फिर धनात्मक विभव, फिर ऋणात्मक विभव, फिर धनात्मक, फिर ऋणात्मक, फिर धन, फिर ऋण, फिर धन, फिर ऋण।
मतलब यहां पर यदि हम बात करें, देखिए ये हमारा धन, फिर ऋण, फिर धन, फिर ऋण, फिर धन, फिर ऋण, मतलब जो निवेशी है, मतलब जो ट्रांसफार्मर में हमने निवेशी वोल्टेज दिया वो आपका श्रृंग गर्त के रूप में चलता है। ठीक है बच्चों, जब हम प्राथमिक कुंडली में आरोपित कराते हैं तो द्वितीय कुंडली में प्रेरित प्रेरित धारा उत्पन्न होती है। और ये प्रेरित धारा किस प्रकार से होती है बच्चों? इस प्रकार से श्रृंग गर्त के रूप में। ठीक है, अब थोड़ा सा यहां से यदि आप माइंड कंसंट्रेट कर लेते हैं, थोड़ा सा, ज्यादा नहीं, थोड़ा सा, देखिए बच्चों होता क्या है कि जब हम प्रत्यावर्ती वोल्टेज लगाते हैं तो पहला जो चक्र होता है वो धनात्मक होता है। क्या होता है? प्रथम चक्र की बात करते हैं तो ये धनात्मक होता है। जब यहां पर धनात्मक हुआ, मतलब प्रथम अर्ध चक्र में ए धनात्मक पर है, यदि ए धनात्मक धनात्मक पर है तो बी ऋणात्मक पर है। प्रथम अर्ध चक्र में ए धनात्मक में है, यानी धनात्मक विभव, तथा बी ऋणात्मक विभव पर है। ए का संबंध देखिए जरा, यहां पर देखिए, ए का जो संबंध है वो डी वन के पी से है, है ना। मतलब जो ए है वो बिंदु ई की तुलना में, अब आप कहोगे ई कहां है सर? ये ई है, ये ई है, है ना। मतलब ए जो है बिंदु ई की तुलना में अधिक धनात्मक है, जिसके कारण डी वन जो है आपका अग्र बायस में है, और जब अग्र बायस में है तो इससे धारा बहती है, लोड are में से बहती है। जबकि जो हमारा ये जो बिंदु बी है इसके तुलना में ऋणात्मक विभव पर है। जो बिंदु बी है बच्चों, प्रथम अर्धचक्र में बिंदु बी है ई की तुलना में ऋणात्मक में, इसलिए इसमें से धारा नहीं बहता, इसमें से धारा नहीं बहता। ये आपका बच्चों उत्क्रम अभिनत में है, जिससे ये कार्य नहीं करता है। तो कहीं ना कहीं जब प्रथम अर्धचक्र की बात करते हैं तो प्रथम अर्धचक्र में ए धनात्मक विभव पर होता है बी की अपेक्षा, और ई से भी ज्यादा धनात्मक विभव पर होता है, जिससे डी वन अग्र अभिनत में होता है। फलस्वरूप लोड are में से धारा बहती है। इस समय जो बिंदु बी है वो ई के सापेक्ष ऋणात्मक विभव पर है, फलस्वरूप ये आपका उत्क्रम अभिनत में है, यानी पश्च बायस में है, और जो पश्च बायस है उसमें धारा नहीं बहती है। मतलब जब हमने प्रथम अर्धचक्र लिया तो धारा तो बहा, धारा बह गया, इसमें से धारा बह गया। जब हम द्वितीय अर्धचक्र की बात करते हैं बच्चों, तो द्वितीय अर्धचक्र में ये ऋणात्मक विभव पर हो जाता है, मतलब ये देखिए ऋणात्मक भाग। तो जब द्वितीय अर्धचक्र की बात करते हैं तो ए जो है ऋणात्मक विभव पर होता है और बी धनात्मक विभव पर होता है। फिर से समझिएगा, प्रथम अर्धचक्र में ए धनात्मक में था, बी ऋणात्मक में है। द्वितीय अर्धचक्र में ए ऋणात्मक में है, अब बी धनात्मक में है, तो ए का विभव ई के अपेक्षा कम है, फलस्वरूप डी वन जो है पश्च अभिनत में है, ये कार्य नहीं करता। किंतु बी का विभव ई के तुलना में धनात्मक पर है, और इस स्थिति में ये डी टू जो है वो आपके अग्र अभिनत में है, जिससे लोड are में से इस बार इधर से धारा बह रहा है, तो द्वितीय चक्र में भी धारा बह गई है। ये लो भाई, इसलिए पहले में भी बहा, दूसरे में, इसलिए इसे पूर्ण चक्र के नाम से जानते हैं, अर्ध चक्र के नाम से नहीं, इसे पूर्ण चक्र के नाम से जानते हैं। फिर आगे चलेंगे बच्चों तो फिर ये आगे तीसरा, फिर धनात्मक अर्ध चक्र में आएगा। जब धनात्मक अर्ध चक्र में आएगा तो फिर ए धनात्मक में बी ऋणात्मक में, तो इस बार फिर से डी वन मतलब अग्र अभिनत में हो जाएगा और लोड में से धारा बहेगा और इस बार डी टू काम नहीं करेगा। फिर जब अगले स्टेप में आएंगे तो फिर से आपका ए ऋणात्मक में, इस बार बी धनात्मक में हुआ, तो इस बार इसमें से धारा बहेगा, इसमें से नहीं। इसलिए पहली बार डी वन से गया, दूसरी बार डी टू से गया, फिर डी वन से डी टू, मतलब हर बार धारा बह रहा है, इसलिए पूर्ण चक्र बोलते हैं कि हर चक्र में धारा मिलता है, इसलिए इसे पूर्ण चक्र बोलते हैं। पीएन संधि डायोड का अर्ध तरंग दृष्टिकारी नहीं बोलते हैं, पूर्ण तरंग दृष्टिकारी रूप बोलते हैं बच्चों। थोड़ा सा देखिएगा, कहानी में ट्विस्ट तब आएगा जब समझोगे। जब ट्रांसफार्मर टी की प्राथमिक कुंडली पर प्रत्यावर्ती वोल्टेज लगाया जाता है, ये आपका प्रत्यावर्ती वोल्टेज लगाया जाता है, तो द्वितीय कुंडली में प्रत्यावर्ती वोल्टेज, आपका प्रत्यावर्ती वोल्टेज प्रेरित हो जाता है, इसमें प्रेरित हो जाता है। प्राथमिक कुंडली है या द्वितीय कुंडली। आगे चलते हैं। प्रथम अर्ध चक्र में ए धनात्मक भी हो तथा बी ऋणात्मक, ये धन है तो बी ऋण है, परंतु ए बिंदु ई की तुलना में धनात्मक विभव, यहां पे जो बिंदु है इससे अपेक्षा ये धन है ये ऋण है। जब ए धन है तो डी वन अग्र अभिनत में होता है, इसलिए धारा सी से डी की ओर बहता है, इस अग्र अभिनत के कारण धारा बहता है। फिर बच्चों इस स्थिति में पहले ही चक्र में ए धनात्मक में लेकिन बी ऋणात्मक में है, इस स्थिति में बी ऋणात्मक विभव पर है, डी टू पश्च अभिनत में है, जिससे ये कार्य नहीं करता है। मतलब बिंदु बी ए के तुलना में ऋणात्मक विभव पर है, ये डी टू पश्च अभिनत में है, जिसे उत्क्रम अभिनत कहते हैं, फलस्वरूप कार्य नहीं करता। लेकिन जैसे ही द्वितीय अर्धचक्र की बात करते हैं, जैसे द्वितीय अर्धचक्र में पहुंचते हैं तो ए आपका ऋणात्मक हो जाता है, बी आपका धनात्मक हो जाता है। ठीक है, बिंदु ए की तुल बिंदु ई के तुलना में ये अधिक ऋणात्मक है, इसलिए डी वन पश्च अभिनत में ये कार्य नहीं करता। डी वन आपका उत्क्रम यानी पश्च वही है, इस कारण कार्य नहीं करता। किंतु डी टू जो है बच्चों ये धनात्मक में, इसलिए डी टू अग्र अभिनत में है और इस बार भी धारा बहती रहती है। इस प्रकार निवेशी प्रत्यावर्ती वोल्टेज दोनों अर्धचक्र में लोड में से धारा बहता है, यानी पहले बार में इसके कारण और दूसरे बार में इसके कारण, दोनों के कारण बच्चों, इसी कारण से इसे बोलते हैं पूर्ण तरंग दृष्टिकारी बोलते हैं। ठीक है, मतलब ये चीज आपने डायग्राम में देख लिया। तो ये कहानी था बच्चों, और कुछ भी नहीं है। पहला कहानी फिर से समझो, इसमें क्रिया विधि में क्या है कि जैसे प्रत्यावर्ती धारा, तो पहले स्थिति में जब धनात्मक अर्धचक्र में ये धन रहता है, ये ऋण है, तो ये कार्य करता है तो धारा बहती है। द्वितीय अर्धचक्र में ये ऋण हो जाता है तो ये धन हो जाता है, तो फिर ये कार्य करता है और लगातार धारा बहती रहती है। ये था हमारा पूर्ण तरंग दृष्टिकारी रूप। उम्मीद करता हूं बच्चों आप लोगों को समझ में आ गया होगा।
बच्चों बहुत परेशान हूं यदि आप और पीएन संधि डायोड का अग्र अभिनत या पश्च अभिनत आपसे नहीं बन रहा है, क्वेश्चन दोनों प्रकार से आ जाता है बच्चों, अग्र बायस और पश्च बायस। मैं गारंटेड कहता हूं कि इतना कम समय में समझ जाओगे कि आपको कभी दोबारा देखने की जरूरत नहीं पड़ेगी। बस थोड़ा सा समय दीजिए। हमारे चैनल पे आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, वीडियो को लास्ट तक देखना बच्चों। मैं गारंटेड कहता हूं कि एग्जाम में आप क्लियर करके आओगे, आपको बिल्कुल परेशानी नहीं होगी और यह क्वेश्चन हर बार पूछा जाता है। तो चलिए शुरू करते हैं बच्चों। प्रश्न कैसे आएगा, पीएन संधि डायोड किसे कहते हैं, डायोड का अग्र अभिनत के रूप में किस प्रकार से उपयोग किया जाता है। दूसरा क्वेश्चन, पीएन संधि डायोड किसे कहते हैं, डायोड का पश्च अभिनत या पश्च बायस के रूप में किस प्रकार से प्रयोग किया जाता है, इसके कार्य विधि को समझाइए। तो दोनों डायग्राम यहां पर मैं बना के रखा हूं बच्चों, एक आपका ये है अग्र बायस का और एक आपका ये पश्च बायस का। पूरा तरीके से समझाऊंगा, बस आप लोग वीडियो पर बने रहें। तो चलिए शुरू करते हैं। सबसे पहले फटाफट हम थोड़ा सा बेसिक से चलेंगे कि बच्चों आपके पास चतुसंयोजी चौदहवें समूह के तत्व हैं, यह है चतुसंयोजी। चतुसंयोजी में जब हम पंच संयोजी मिलाते हैं, क्या मिलाते हैं, तो पंच संयोजी मिलाते हैं तो भाई हमारा एन प्रकार का अर्धचालक बनता है। वहीं पे जब हम चतुसंयोजी में त्रिसंयोजी मिलाते हैं तो पी प्रकार का अर्धचालक बनता है। अब आप कहोगे कैसे सर, देखिए भाई साहब, चतुसंयोजी में चार बंध बनाने की क्षमता है, चतुसंयोजी में चार बंध बनाने की क्षमता है, ठीक है। जब त्रिसंयोजी आया तो तीन के साथ जुड़ गया तो एक बच गया बच्चों, तो बना होल। क्या बना होल। जब पंच संयोजी आया तो ये चार के साथ जुड़ गया, एक एक्स्ट्रा बच गया तो ये बन गया इलेक्ट्रॉन। देखो भाई, ऐसा तरीका कोई नहीं समझाएगा, कम समय में आप याद करके जाओगे। तो जब हम चतुसंयोजी में त्रिसंयोजी मिलाते हैं तो पी प्रकार का अर्धचालक बनता है। जब पंच संयोजी को हम चतुसंयोजी में मिला देते हैं तो एन प्रकार का अर्धचालक बनता है। एन प्रकार में आपका इलेक्ट्रॉन होता है और आपका पी प्रकार में आपका होल होता है। अब इसी एन और पी को ये हमारा मान के चलते हैं कि हमारा पी प्रकार का अर्धचालक है, इसी के साथ हम एक और अर्धचालक जोड़ दें एन प्रकार का, तो हमारा ये बन जाता है बच्चों पीएन संधि डायोड। यहां पे संधि होता है, जुड़ता है, क्योंकि इसमें होते हैं होल, होल बच्चों, यहां पर होल और यहां पर इलेक्ट्रॉन, तो ये आपस में जुड़ करके यहां से चालन हो जाता है। तो यही हमारा पीएन संधि डायोड है। मतलब किसी अर्धचालक में इस प्रकार जोड़ा जाए कि आधा जो है अपमिश्रण में आधा पी प्रकार हो और आधा एन प्रकार हो, तो आपका वो कहलाता है पीएन संधि डायोड। क्या बता भैया आपसे बना कि नहीं? पीएन संधि कैसे बना?
जब अर्धचालक में आधा पी और आधा एन हो जाए तो आपका पीएन संधि डायोड हो जाता है। जब किसी अर्धचालक क्रिस्टल में इस प्रकार से अपमिश्रण किया जाता है कि आधा भाग पी और आधा भाग एन प्रकार का अर्धचालक हो, तो संपर्क पृष्ठ को क्रिस्टल के दो आधे भागों में बांटा, उसे हम पीएन संधि कहते हैं। यहां पे जो आपका ये जो आधा भाग में इसको इसको बांटा वो पीएन संधि, और यही युक्ति आपका पीएन संधि डायोड कहलाता है। चीजें क्लियर हो गई कि नहीं? पीएन संधि डायोड क्लियर हो गई कि नहीं? चलो, ये हमारा पीएन संधि बन गया बच्चों, ये हमारा पीएन संधि बना। और इसको हम अग्र बायस कब बताते हैं, अग्र बायस कब कहते हैं, थोड़ा समझिएगा। जब इस पीएन संधि के पी को हम किसी बैटरी के धन सिरे से जोड़ते हैं, एन को हम ऋण सिरे से जोड़ते हैं, तो हमारा अग्र बायस कहलाता है। मैं एक यहां पर पूरा डेफिनेशन सहित समझा रहा हूं, बाकी अग्र बायस यदि बना दिया तो पश्च बायस आप आसानी से बना दोगे। जब पीएन संधि डायोड के पी क्षेत्र को देखो जरा डायग्राम में, ये डायग्राम फिर से हम आपको समझाएंगे, बिल्कुल निश्चिंत होकर के समझे। जब पीएन संधि डायोड के पी क्षेत्र को, है ना, बैटरी के धन सिरे से, बैटरी के धन सिरे से परिपथ में बैटरी के साथ जोड़ा हमने, और एन क्षेत्र को उसी बैटरी के ऋण सिरे से, एन क्षेत्र को बैटरी के ऋण सिरे से जोड़ दिया जाए तो यह हमारा अग्र बायस कहला जाता है बच्चों। क्या कहला जाता है? अग्र बायस कहला जाता है। जब हम बात करते हैं पश्च बायस की बच्चों, ये हमारा पश्च बायस है। थोड़ा सा समय दीजिए, जिंदगी में कभी भूल जाना तो बताना, बस थोड़ा सा आपको समय देना पड़ेगा। जब हम बच्चों पीएन संधि डायोड के पी क्षेत्र को ऋण सिरे से जोड़ दें, पी क्षेत्र को ऋण सिरे से, बैटरी के ऋण सिरे से, और एन क्षेत्र को बैटरी के धन सिरे से जोड़ दिया जाए तो ये हमारा बच्चों पीएन संधि डायोड का पश्च बायस कहला जाता है। तो यहां पर यदि परिभाषा की बात करें तो अग्र बायस में लिखना कि जब पीएन संधि डायोड के पी क्षेत्र को बैटरी के धन सिरे से और एन क्षेत्र को उसी बैटरी के ऋण सिरे से जोड़ दिया जाता है तो अग्र बायस डायोड को अग्र बायस या अग्र बायसित कहते हैं, अर्थात अग्र अभिनत के नाम से जानते हैं। चीजें क्लियर है बच्चों कि ये हमारा पीएन संधि डायोड है, पी को धन से, एन को ऋण से, तो ये अग्र बायस। वहीं पे जब पीएन संधि डायोड तो पी क्षेत्र को ऋण से और एन को धन से जोड़ दिया जाता है तो पश्च बायस कहला जाता है। अब ये कार्य कैसे करता है, यहां पर सबसे बड़ी बात है समझने के लिए। डायग्राम आपके बुक में भी होगा, नहीं है तो डायग्राम बना लो, नहीं तो फिर कहोगे सर गोदा गादी हो गया, गोदा गादी हो गया, उसके पहले आप डायग्राम बना लो। ये अग्र बायस का है और इसका जब उल्टा करेंगे, केवल बैटरी का ऋण सिरा इधर जोड़ देंगे तो ये उल्टा हो जाएगा बच्चों। इसके पीछे रीजन बताता हूं। तो ये पश्च बायस का है। ये लो भाई साहब, परिभाषा तो बन ही गया होगा। अब होता क्या है बच्चों, आप सबको पता है कि पी में आपका होल है, पी में आपका होल है, आपको सबको पता है, एन में आपका इलेक्ट्रॉन है, जिसे हम इस रूप में दर्शाते हैं। अब कहोगे सर कि हमारे बुक में इसमें ऐसा ऋण रहता है तो क्या ये ऋणावेशित है? ये ऋण चिन्ह का मतलब इसमें इलेक्ट्रॉन की कमी है, ठीक है। ये आपका धन है, मतलब यहाँ पर आपके पास इलेक्ट्रॉन की अधिकता है। अब वो वाला प्लस माइनस में मत जाना प्लीज यार कि सर इलेक्ट्रॉन की अधिकता जिसके पास हो, जब ले लेता है तब ऋण चार्ज आता है। यहाँ अभी बता रहा है कि हम धनी हैं, हम दे सकते हैं, हम लेने वाले नहीं हैं, इसलिए यहाँ पे धन दर्शाया है। ये ऋणी है कि ऋण, ऋण का मतलब ये है कि इसके पास होल है, इसके पास इलेक्ट्रॉन की कमी है। अभी यहाँ पर वो प्लस माइनस वाला मत जाना कि सर हमने तो पढ़ा था कि कोई इलेक्ट्रॉन लेता है तब वो ऋणावेशित हो जाता है, तो ये ऋणावेशित मतलब इलेक्ट्रॉन लिया है, लिया नहीं है, लेने वाला है, इसलिए ऋणी है, ये ऋण कर सकता है, मतलब खाली जगह है। अब थोड़ा समझिएगा बच्चों, एक्चुअल में ये जो होल होता है ये क्या होता है, हेल होता है, होल होता है, सॉरी होल। तो ये एक प्रकार से धनात्मक प्रकृति का होता है, यानी धन के जैसा व्यवहार दर्शाता है। ये जो इलेक्ट्रॉन है बच्चों, इलेक्ट्रॉन जो कैसा होता है बताओ जरा, इलेक्ट्रॉन जो है ऋणात्मक प्रवृत्ति का होता है। और यदि आपको ये भूल जाए तो ये तो कभी नहीं भूल सकता, क्योंकि इलेक्ट्रॉन जो होता है वो ऋणात्मक प्रवृत्ति का होता है। अब होता क्या है बच्चों, देखिए यहाँ पर होल है, पी में होल होल है, खाली कुर्सियाँ पड़ी है, खाली बहुत ज्यादा कुर्सियाँ पड़ी है, अभी बारात नहीं आई, लेकिन इधर से बारात भरा हुआ टाली आ रहा है। अब ये जो बारात है वो कहां जाएगा, ये खाली कुर्सियों में जाकर चक्का जाम करने वाले हैं। तो थोड़ा समझिएगा, यहां पर इसके अंदर जो ये बीच में परत है बच्चों, इसे बोलते हैं अपक्षय परत। अपक्षय परत होता क्या है कि जैसे इसको जोड़ते हैं तो इसका कुछ होल और कुछ इसके इलेक्ट्रॉन यहां पे जुड़ जाते हैं, यहां पे जुड़ जाते हैं और एक दूसरे को उदासीन कर देते हैं, ये आपका अपक्षय परत बन जाता है। और इसके बीच एक विद्युत क्षेत्र जनरेट होता है और फलस्वरूप यहां पर एक विभव होता है जिसे बोलते हैं प्राचीर विभव। क्या बोलते हैं बच्चों, प्राचीर विभव। मतलब अभी यहां पर एक विभव है, अब इसको तोड़ने के लिए हम यहां से क्या लगाएंगे, विद्युत क्षेत्र लगाएंगे। मतलब यहां से हम कहीं ना कहीं जो हमारा ये आपका बैटरी है इसके माध्यम से विभव देंगे, मतलब इस बैटरी का विभव इस विभव से ज्यादा होगा तो ये मारेगा धक्का इधर से और ये ऋण इधर से मारेगा धक्का, क्योंकि बैटरी का धन सिरा है, होल भी धन प्रवृत्ति का होता है, तो धन धन को मारता है धक्का और ऋण ऋण को मारता है धक्का, तो होल जो है संधि की ओर और इलेक्ट्रॉन जो है संधि की ओर चलते हैं, और इलेक्ट्रॉन का यदि प्रवाह होने लग गया तो धारा आसानी से बहने लग जाएगा। कितना मजा आया ना कि भाई ये देखो, होल जो होता है धन प्रवृत्ति का, जो आपका इलेक्ट्रॉन होता है ऋण प्रवृत्ति का, और धन को धन से जोड़ रखा है तो मारेगा धक्का, क्योंकि धन धन में प्रतिकर्षण, ऋण ऋण में प्रतिकर्षण। तो जब होल को मारा धन ने धक्का तो संधि की ओर चला, इलेक्ट्रॉन को मारा ये ऋणावेश ने धक्का तो ये भी संधि की ओर चला। और यहां पर क्या हुआ, होल और संधि, होल होल और इलेक्ट्रॉन का संधि में मिलाप हुआ। और जैसे ही यहाँ पे होल हुआ बच्चों, तो ये पता है कि मान लीजिए होल इधर जाने लग गया है ना, इलेक्ट्रॉन इधर आने लग गया है, तो यहाँ पर होल की कमी होगी, तो होल की कमी होगी तो यहाँ पर जो इलेक्ट्रॉन बैठा है कूद के जंप के इधर जाएगा, होल बन जाएगा। यहाँ पे जो इलेक्ट्रॉन बैठा हुआ है ना, यहाँ पे जो भी पदार्थ हैं इनमें सब में इलेक्ट्रॉन, हर भाई चालक पदार्थ है, हर जगह इलेक्ट्रॉन है, तो इलेक्ट्रॉन जो है इधर कूदता है क्योंकि इलेक्ट्रॉन इधर भाग रहा है, तो यहाँ पर होल बनता जाता है और ये प्रक्रिया लगातार चलती रहती है, लगातार चलती रहती है। प्रोसेस खत्म। कहोगे सर पैसा हजम नहीं समझ में आया, थोड़ा समय दो बच्चों, फिर से समझते हैं। चूंकि जो हमारा पीएन संधि डायोड होता है, पी का संबंध बैटरी के धन सिरे से होता है, एन का संबंध बैटरी से ऋण सिरे से होता है। अब यहां पर जो इसका विभव है वो प्राचीर विभव से थोड़ा सा अधिक होना चाहिए। देखिए, जब बैटरी द्वारा आरोपित बाह्य वोल्टता रोधिका विभव से अधिक हो, मतलब ये जो रोधिका विभव यही है जो प्राचीर विभव, नहीं तो कह दो सर ये रोधिका विभव कहां से आ गया, प्राचीर विभव नहीं बोले आप रोधिका, अरे भाई वही चीज है। तो मैंने क्या कहा कि भाई ये जो वोल्टता इसके माध्यम से दिया जाएगा तो ये बीच में जो विभव है इससे ज्यादा होना चाहिए। तो जब बैटरी द्वारा आरोपित बाह्य वोल्टता रोधिका विभव से अधिक हो तो पी क्षेत्र के होल, समझिएगा पी क्षेत्र के होल बैटरी के धन सिरे से प्रतिकर्षित होकर के संधि की ओर चलते हैं। चलो भाई संधि की ओर चले, और संधि पर होल और इलेक्ट्रॉनों का संयोग हो जाता है। अब यहां पर थोड़ा सा और मैं यहां पे बता देना चाहता हूं बच्चों कि पी क्षेत्र के होल संधि की ओर चलते हैं और यहां पर जो एन क्षेत्र के इलेक्ट्रॉन हैं वो यहां पर कहां चलने लगते हैं, संधि की ओर, मतलब बैटरी के ऋण सिरे से प्रतिकर्षित होकर के संधि की ओर चलने लग जाते हैं। यहां पर एक लाइन छूटा हुआ है जिसे आप लोग थोड़ा सा लिख लेना बच्चों कि जब आरोपित वोल्टता अधिक हो जाए तो पी क्षेत्र के होल बैटरी के धन सिरे से धन सिरे की ओर तथा एन क्षेत्र के इलेक्ट्रॉन सॉरी धन सिरे से प्रतिकर्षित होकर पी क्षेत्र के होल संधि की ओर और एन क्षेत्र के इलेक्ट्रॉन बैटरी के ऋण सिरे से प्रतिकर्षित होकर के संधि की ओर चलने लग जाते हैं। और ज्यों ही यहां पे चलते हैं बच्चों विद्युत चालन शुरू हो जाता है, और जब विद्युत चालन शुरू होगा मतलब इलेक्ट्रॉन इधर होल इधर, तो यहां पे जो बंध बना हुआ है इलेक्ट्रॉन का यहां पे, तो इलेक्ट्रॉन जंप करता है तो यहां पर बंध टूटता है और होल बनते जाता है और इलेक्ट्रॉन इधर प्रवेश करता है। यह प्रक्रिया लगातार चलती रहती है। ठीक है, इसे बोलते हैं बच्चों अग्रबायस की दिशा। यहाँ पे आपका माइक्रोमीटर ये बताता है कि जो आपका धारा की कोटि क्या है, माइक्रोमीटर लगा हुआ है। फिर से समझिएगा बच्चों, जब बैटरी, देखिए जब बैटरी द्वारा आरोपित वोल्टता इस रोधिका विभव से अधिक होता है, प्राचीर विभव से अधिक होता है, तो पी क्षेत्र के होल बैटरी के धन सिरे से प्रतिकर्षित होकर संधि की ओर चलते हैं। एन क्षेत्र के इलेक्ट्रॉन बैटरी के ऋण सिरे से प्रतिकर्षित होकर के संधि की ओर चलते हैं। संधि पर इलेक्ट्रॉन और होल का संयोग होता है, फलस्वरूप विद्युत का चालन होने लगता है। ठीक है, जैसे ही विद्युत का चालन होता है बैटरी के धन सिरे पर यहां पर सहसंयोजी बंध टूटता है और इलेक्ट्रॉन यहां पर ऋणात्मक सिरे की ओर जाते हैं, यानी जो ही संधि पर होल, जैसे मान लीजिए संधि पर होल और इलेक्ट्रॉन का संयोग होता है तो पी क्षेत्र के सहसंयोजी, मतलब यहाँ से पूरा हर जगह, हर जगह जो आपका होल है इधर चलने लग जाता है बच्चों, और इलेक्ट्रॉन इधर भागने लग जाता है। हर एक जगह, मान लीजिए यहाँ पर प्रत्येक व्यक्ति कुर्सी में बैठा तो यहाँ व्यक्ति उठा इधर आया तो कुर्सी खाली, यहाँ का बैठा हुआ आगे आया तो इस कुर्सी खाली, ये लगातार प्रक्रम चलता रहता है। समझ रहे हैं ना? यानी पी क्षेत्र का जो सहसंयोजी बंध टूटने लगता है और इलेक्ट्रॉन बैटरी के धन सिरे से यहाँ पर जो, यहाँ से इलेक्ट्रॉन जो मुक्त होंगे वो बैटरी के धन सिरे में प्रवेश करेंगे और ये फलस्वरूप यहाँ से निकल करके ऋण सिरे से निकल करके एन क्षेत्र में प्रवेश करेंगे और यह प्रवेश करते हैं, यह प्रक्रिया क्या होती है, चलने लगती है, लगातार धारा बहने लगती है। ठीक है, फिर से एक बार आखिरी बार बच्चों, जब बैटरी, जैसे मान लीजिए बैटरी द्वारा आरोपित वोल्टता इस रोधिका विभव से अधिक होता है तो पी क्षेत्र के होल बैटरी के धन से प्रतिकर्षित होकर संधि की ओर, एन क्षेत्र के इलेक्ट्रॉन बैटरी के ऋण सिरे से प्रतिकर्षित होकर के संधि की ओर, आपस में संधि में पी और एन के इलेक्ट्रॉन होल आपस में संयोग करते विद्युत का चालन होता है। जैसे विद्युत का चालन होता है सहसंयोजी बंध टूटता है, होल यहाँ से यहाँ चलने लग जाता है। भाई यहाँ पे जो आपके इलेक्ट्रॉन होंगे ना, जो भी इस चालन धारा में हर जगह इलेक्ट्रॉन है, तो यहाँ से होल उत्पन्न करते हैं और इलेक्ट्रॉन यहाँ प्रवेश करते जाते हैं, यहाँ पर भी है तो ये इलेक्ट्रॉन इधर चलने लगता है, तो पी यहाँ से जो भी इलेक्ट्रॉन आते हैं तो एन क्षेत्र में, सॉरी ये बैटरी के धन सिरे में प्रवेश करते हैं और ऋण सिरे से निकल करके एन में चले जाते हैं, और यह प्रक्रम लगातार चलता रहता है। तो ये होगा आपका बच्चों पीएन संधि डायोड का अग्र अभिनत। अब थोड़ा सा पश्च अभिनत, पश्च अभिनत में उल्टा कर दिया हमने। अब देखो इस बार क्या किया बच्चों, पी का संबंध ऋण से कर दिए। हमने कहा पी में होल है, ये धनात्मक प्रवृत्ति का होता है बच्चों, धनात्मक प्रवृत्ति का होता है, धनात्मक प्रवृत्ति का होता है मतलब, और यहाँ पे इलेक्ट्रॉन है, इलेक्ट्रॉन का मतलब ऋणात्मक प्रवृत्ति का होता है। तो जब हम बता रहे हैं बच्चों कि पी का संबंध ऋण सिरे से है, तो इस बार पी का जो होल है, थोड़ा समझिएगा, पी क्षेत्र का जो होल है वो ऋण सिरे से क्या होगा, आकर्षित होकर के संधि की ओर न जा करके ये उल्टा चलने लगता है, इलेक्ट्रॉन भी। लेकिन कुछ अल्प मात्रा में यहाँ पर कुछ अल्प मात्रा में संधि और होल का संयोग होता है, इसलिए बहुत कम अल्प धारा इसमें प्रवाहित होता है। मतलब आपको समझ में नहीं आया, मैंने ये कहा कि पश्च बायस कब कहलाता है, जब पी का संबंध ऋण से और एन का संबंध धन से, तो आपका पश्च बायस कहलाता है। अब होगा बच्चों ये धनात्मक प्रकृति का है, ये ऋणात्मक, तो भाई साहब पी क्षेत्र के जो होल हैं वो बैटरी के ऋण सिरे से आकर्षित होकर के संधि से उल्टा चलने लगते हैं, संधि की ओर न जाकर के बैटरी के ऋण सिरे की ओर चलते हैं, यानी संधि के विपरीत चलते हैं। वहीं पे एन क्षेत्र के जो इलेक्ट्रॉन है वो भी संधि से विपरीत चलते हैं। इस प्रकार से संधि पर इलेक्ट्रॉन और होल का संयोग नहीं होता, फलस्वरूप इसमें धारा नहीं बहती, मतलब संधि पर होल और इलेक्ट्रॉन नहीं मिलते और विद्युत का चालन नहीं होता।
किंतु जैसे मान लीजिए बच्चों यहाँ के होल इधर चले गए तो कुछ मात्रा में इलेक्ट्रॉन तो रहेंगे कि नहीं, जब इसके इलेक्ट्रॉन इधर चले गए तो यहाँ पर होल होगा। तो ये कहा जाता है कि ऊष्मीय उत्तेजन के कारण, ऊष्मीय उत्तेजन मतलब जैसे हीट है, हीट के कारण पी में कुछ होल, पी पे कुछ इलेक्ट्रॉन इसमें होल हो जाते हैं। कारण होल जब इधर गया तो इलेक्ट्रॉन बचता है, कुछ कुछ इलेक्ट्रॉन बचता है, और जब इलेक्ट्रॉन इधर गया तो यहाँ पर कुछ होल बचा। तो ऊष्मीय उत्तेजन के कारण कुछ मात्रा में इलेक्ट्रॉन और यहाँ पर जो होल है उस संधि पर जाकर के मिलते हैं, संयोग करते हैं। फलस्वरूप संधि से माइक्रोमीटर बहुत कम धारा, बहुत कम धारा, अत्यंत अल्प धारा प्रवाहित होता है। इसे ही बोलते हैं पश्च दिशिक धारा कहते हैं। यानी पश्च दिशिक धारा है, अल्पसंख्यक आवेश वाहकों के कारण उत्पन्न होता है। चीजें पहले आपको फैक्ट समझना है कि पी का जो बच्चों होल है, पी का जो होल है वो बैटरी के ऋण सिरे से आकर्षित होकर इधर चलता है, संधि से दूर। एन के इलेक्ट्रॉन बैटरी से धन सिरे से आकर्षित होता है, इधर चलता है संधि से दूर। तो संधि पर इलेक्ट्रॉन और होल का किसी प्रकार संयोग नहीं होता। जब संधि पर संयोग नहीं होता, लेकिन फिर भी ऊष्मीय उत्तेजन के कारण अल्प मात्रा में जब ये होल इधर आ जाता है तो यहाँ पर बचता है इलेक्ट्रॉन। इलेक्ट्रॉन जो है, यहाँ का इलेक्ट्रॉन जब इधर चल जाता है तो यहाँ पर बचता है होल। ये आपस में संयोग करते हैं और अल्प माइक्रोमीटर में धारा प्रवाहित होती है। इसे ही बोलते हैं बच्चों पश्च दिशिक धारा। और पश्च दिशिक धारा जो है अल्प आवेश के वाहक से होता है। ये हो गया, ठीक है। लेकिन जैसे बोला जाता है कि पश्च वोल्टता को बढ़ाने पर यदि थोड़ा सा इस वोल्टता को बढ़ाएँगे, है ना, धारा नियत रहती है, किंतु अधिक मात्रा में वोल्टता बढ़ा देने से सहसंयोजी बंध ज्यादा टूटता है, फलस्वरूप थोड़ा इलेक्ट्रॉन और होल की संख्या अधिक हो जाती है, और जब इलेक्ट्रॉन और होल अधिक हो जाती है तो धारा अचानक बढ़ जाती है। इस संधि में संधि डायोड के सिरों पर लगाए गए उत्क्रम वोल्टेज को जेनर भंजन डायोड भी कहते हैं। लेकिन फिलहाल आपको ये समझ में आया कि अग्र बायस में धारा क्यों अधिक बहती है, पश्च बायस में कम क्यों बहती है। देखो बच्चों, अग्र बायस का यहाँ पर लिखा हुआ कि जब बैटरी द्वारा आरोपित बाह्य वोल्टता रोधिका विभव से अधिक होता है तो पी क्षेत्र के होल बैटरी के धन सिरे से प्रतिकर्षित होकर संधि की ओर चलने लगते हैं। और ये अग्र बायस का है ना, और भाई साहब यहाँ पर लिख लेना एन क्षेत्र के इलेक्ट्रॉन है ना, प्रतिकर्षित होकर के संधि की ओर चलने लगते हैं। होल और इलेक्ट्रॉन का संयोग होता है कहां पर, संधि पर। यहां पर एक लाइन और लिख लेना, संधि पर होल इलेक्ट्रॉन का संयोग होता है जिससे संधि में विद्युत धारा का चालन होने लगता है। जो ही संधि होल और इलेक्ट्रॉन मिलते हैं तो बैटरी के धन सिरे से पी क्षेत्र के सहयोजी बंध टूटता है। इस प्रकार मुक्त हुए इलेक्ट्रॉन बैटरी के धन सिरे में प्रवेश करता है और फिर एन सिरे से निकल जाता है, ठीक है। और यह प्रक्रिया लगातार चलती रहती है बच्चों, ठीक है, ठीक, और धारा बहता रहता है, ठीक है। ये चीज आपका लिखा हुआ जो मैं आपको समझाया वही लिखे, बाकी आप लोगों की बुक में होगा, आप लोग पढ़ते हैं। बाकी पीएन संधि डायोड यार, अग्र बायस और पश्च बायस मैं नहीं जानता कि आप लोग कितने तरीके से सुने। यदि आप तरीके से सुने होंगे तो आप जिंदगी में कभी नहीं भूलेगा, ये मेरा वादा है। फिलहाल आज के लिए इतना ही। जय हिंद, वंदे मातरम।